Hey everyone, welcome to the class, this is मैं अभी शेक साहू गाइस कैसे हैं आप सभी, उमिद करता हूँ आप सभी बहुत बढ़िया होंगे और आपने रे आप्टिक्स का पार्ट परस्ट अच्छे से देख लिया होगा, कवर कर लिया होगा, जिन बच्चों नहीं देख पाया है, वो जल्दी से देख की वीडियो थी, तो आप उस वीडियो को पूरा बहुत अच्छे से देखें, है ना क्योंकि एक एक पॉइंट जो आपको बताया गया है, वो most important है, skip करने की कोशिस मत करना, ठीक है, अच्छा इस पार्ट टू में मैं आपको बताया, कि लेंस मेकर, फॉर्मला, स्पेरिकल, प्रिज्म, ये सारी चीज़ें हम पढ़ने वाले हैं, किसी बच्चे को अगर नोट्स डाउनलोड करने हैं, तो उसके लिए आपको टेलीग्राम पे जाना पड़ेगा, और टेलीग्राम चैनल का नाम जो है हमारे, अभिशेक साहू सर फिजिक्स के नाम से आपको मिल जाए और अपकमिंग सभी वीडियोज वगरा की नोटिफिकेशन, नोट्स वगरा सभी कुछ आपको यहाँ पर टेलीग्राम चैनल पे मिलता रहेगा, वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक देदी, अगर लिंक काम नहीं करती है, तो आप टेलीग्राम पे नाम से सर्ज कर सकत नहीं, जिसको और करने की जो लिंक है, यह मैंने आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देदी है, इस बुक के अंदर हमने CBSE के कोडिंग बढ़िया एक्जाम रिलेटेड क्वेशन को रखा हुआ है, ताकि आपकी जो प्रैक्टिस है, वो सिर्फ ऐसे क्वेशन की हो जो की most useful, most important questions है, आप कहीं और अपना टाइम वेस्ट ना करें, क्योंकि एक्जाम जो है आपके एकदम पास आ चुके हैं, और एक्जाम टाइम पर जो आपका टाइम है, उससे ज़्यादा कीमती आपके लिए कुछ और नहीं है, तो जरूरी है कि आप अपना टाइम ऐसे questions पर इन्वेस्ट करें, जो की डाइरेक्ट आपके एक्जाम में पूछ जाने के chances उनके पहुँजादा होते हैं, तो अगर आप चाते हैं कि ऐसे questions की आप practice करें, तो आप हमारी जो बुक है, एडुकार्ट physics question bank आप उसको जरूर से order करें, और उसके questions को practice करें, और बढ़िया लेकिन क्या मुझे lens पहले पढ़ना चाहिए, तो answer है, मुझे lens पहले नहीं पढ़ना चाहिए, क्यों, सर्फ क्यों नहीं पढ़ना चाहिए, तो मैं आपको बताता हूँ, देखो, actual lens क्या होता है, lens दो spherical surfaces का combination है, जिनको एक साथ जोड दिया गया है, है ना, ऐसे जोड तो convex lens बन जाएगा, और ऐसे जोड देंगे, तो concave lens बन जाएगा, टेक, तो इसका मतलब यह है, कि lens को पढ़ने से पहले, हमें पढ़ना चाहिए, spherical surface पे किस तरीके से reflection होता है, है ना, वहाँ पर क्या relation है, object distance, image distance, और उस surface की radius of curvature के बीच में, मतलब आप समझो, एक बार और पर बताता हूँ मैं, कोई भी lens जो है, यह दो spherical surfaces का combination है, जहाँ पर light का reflection होता है, तो अगर हमें lens को समझना है, तो पहले हमें यह समझना पड़ेगा, कि हमारे पास कोई भी, एक single spherical surface है, है ना, तो light वहाँ किस तरह के से जाती है, हाँ, वहाँ पर अगर object अगर इस spherical surface के यहा पर रखा है, तो image कहाँ बनेगी, इनके बीच में क्या relation होगा, है ना, तो पहले हम समझेंगे, reflection at spherical surface, exam point of view से most most important topic है, ठीक है, यहीं से बनता है lens maker formula, और वहीं से हम lens को design कर पाएंगे, है ना, तो बहुत जरूरी से topic पर हम आ रहे हैं, हाँ, और topic का नाम क्या है, reflection at spherical surface, तो आ ऐसी surface जो sphere का part हो, उसको हम बोलते है spherical surface, तो यह से मान के चलो कि यह मेरे पास एक glass की ball है, glass का sphere, ठीक है, solid है, ठीक, अब मैंने क्या किया कि इसको बीच में से ऐसे cut कर दिया, black line दिखाई पट रही है, बीच में जब मैं इसको cut कर दूँगा इस तरीके से, तो मुझे यह वा वाली surface क्या है, solid है, कांच बरा है, तो हम इसको क्या बोलेंगे, अगर यह air वाला part rarer है, तो glass वाला part denser medium हो जाएगा, अच्छा, तो आप यहां पर यह समझें, कि यह वाली जो जगे आपको दिख रही है, यह आप इसको convex बोलोगे, concave बोलोगे, आप सभी जानते हैं, आ को जिस प्रकार से है, कि concave spherical surface है, तो सामने वाला phase आपको ऐसे concave दिखाई पड़ेगा, मतलब open जो है, दिखाई पड़ेगा, अब आप भी देख रहें कि इसके पीछे वाले part में solid है, glass बरा हुआ है, तो इसके पीछे वाले part को हम इस तरीके से, क्योंकि हम ऐसे sketching नहीं कर देते हैं, कि पीछे वाला part यह जो है, denser medium है, कैसा है, denser, clear, इसी प्रकार से आप यहाँ पर देखें, कि हमारे पास यह वाला part बचा था, ठीक है, यह वाला part हमारे पास बचा था, अब हम इस वाले part को यहाँ पे ऐसे नीचे draw करें, पीछे वाले part को भूल जाओ, पीछे पार्ट को भूल जाओ, ठीक है, तो यह वाला part आपको कुछ ऐसा दिखाई पड़ेगा नीचे, हाँ, तो सामने वाली जो सर्फिस आप यह देख रहे हैं, यह कैसी सर्फिस है, तो यह सर्फिस है, का रखी है, air में रखी है, air कैसा medium कहलाएगा, rear air, अच्छा और इसके में glass भरा हुआ है, मतलब आगे वाला part कैसा हो गया, आगे वाला part convex हो गया, जो की air में रखा है, पीछे वाला part solid हो गया, ठीक है, जो की आप इसको denser बोलेंगे, तो अगर मुझे represent करना है, तो क्या बोलूँगा, देखो, convex वाला part इसके हवा में रखा है, ठीक, तो पीछे वाला पूरा क्या कहलाएगा, denser कहलाएगा, ठीक है, तो अभी हम derivation जो करेंगे, उसमें u, मतलब अगर देखो, आप समझते हैं, अगर हम इस spherical surface के सामने, जैसे अब मुझे बताओ, ये कौन सी surface आप इसको बोलोगे, कौन सर्फेस बोलोगे, concave spherical surface या convex spherical surface, कौन सी surface बोलोग आप इसको बोलेंगे, हाँ, convex वाला पार्ट open है न, आप इसको बोलेंगे, convex spherical surface, और ये वाले पार्ट में पूरे में, ग्लास बरा है, तो आप यहाँ पर इसको क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे, simple, ये आपका हो गया, rarer medium, rarer, और ये हो गया आपका, यहाँ पे denser medium, ए ये बीच में से पास होने वाई लाइन को आपने principal axis बोल दिया, अच्छा, अभी क्या होगा, जैसे मान के चलो कि आप, normal सी glass sphere के सामने, यदि एक ball, object, कुछ भी रख देते हैं, तो उसकी जो image है, वो, उसकी जो image है, वो बनेगी, इसकी current है, तो हो सकता है कि उसकी image इस तरीक जोड़ी है, जब दो light rays after reflection है, reflection कहीं पर meet होती है, तो वहाँ पर image बन जाती है, ठीक है, बस यही कहानी यह आपको याद रखनी है, तो reflection formula में, हम किन चीजों के, हमें किस-किस का relation मिलेगा, u, v, mu, r, f, इनका relation हमें मिलेगा, तो देखते हैं, सबसे पहले हमें, सबसे पहले ह हम क्या करेंगे, reflection formula को derive करेंगे, for convex spherical surface, जहां पर हम object को रख रहे हैं, rarer medium में, और image बनेगी, denser medium में, आपको exam में, लिकर भी दे सकते हैं, कि object आपको कहां रखना है, और image का बनाना है, तो मैं आपको सारे cases को बढ़िया से समझाओंगा, है ना, अगर आप एक condition समझ गए, तो आप सारी समझ जाओगे, खुद से कर लोगे, as it is, same steps है, बस red diagram अलग अलग हो जाएंगे, है ना, तो यहां से अगर अटा देना, कि अगर आप एक समझ गए, यह मैं आपको समझा करके मानूंगा, बस आप इतना विश्वास रखिए, तो पहला काम में यह करना है, कि हम हमने, यह माना कि हमारे पास एक जो object है, यह point object है, यह हमारा assumption है, पूरे questions में, कि object हम कैसे लेंगे, point object, now, इसके बाद, तो यह, let's say, यह हमारे पास, एक incident light ray हो गई, देखो, जहां पर light ray meet करती है, वहां पर image बन जाती है, तो हमने का, यह हमारे पास एक incident light ray हो गई, ठीक है, और मैं इसको lock कर देता हूँ, इसको लिख देता हूँ, incident light, या incident ray, ऐसा लिखना क्यों जरूरी है, क्योंकि सर, इसमें बहुत सारी ray हो जाती है, तो इस जगह पे हम एक 90 degree वाल लाइन बनाएंगे, 90 degree, ठीक है, यह देखो, light कुछ यहां meet कर रही है, 90 degree वाल light ray, light ray नहीं है, अक्च्वल में यह क्या है, simple एक normal है, ठीक है, तो यह normal to the surface हमने यह बना लिए, ध्यान से देखना है, देखो, हमने इसको lock कर दिया, ठीक, यह क्या है, surface पे normal, कहां पे normal है, इस surface पे, जहां पे light टकरा रही है, वहां पे 90 degree बनना चाहिए, तो यह 90 degree बन रहा है, ठीक है, तो यह हमने इसको normal draw कर दिया, ठीक है, dance देखो, अभी क्या है, कि आप यह समझते हैं, कि यह light जो यहां से ऐसे जा रही थी, यह light ऐसे ही जाती रहती, अगर medium चेंज ना होता, लेकिन अब medium चेंज हो गया, rarer से denser medium में जा रही है, तो अभी क्या होगा, तो अभी होगा यह कि यह light, आप जानते हैं, denser medium में जब light जाती है, तो यह normal से दूर भागती है, कि normal के पास आती है, आंसर light bend होती है, towards normal, यानि कि normal के पास, तो यह light ऐसे ना जाते हुए, यह light normal की और जुक जाएगी, और अब यह कैसे जाएगी, अब यह normal की और जुक जाएगी, तो अब यह light जाएगी, कुछ इस परकार से, नीचे की side कह जाएगी, नीचे की side, तो हम इसको ऐसे बना देते हैं, यह यहाँ पर जाएगी, अब ध्यान से देखो, इस तरीके से यह गई, अब ध्यान से समझना, अभी हुआ क्या, कि एक object से बहुत सारी light rays निकल रही होती है, हम अपने काम की दो light rays जो है, select कर लेते हैं, ताकि हमें पता पढ़ जाएगी, जहाँ पर light rays meet करती है, वहीं पर image बनेगी, तो हमने इसलिए यहाँ पर दो light rays को select कर लिया, तो आप ही देखें, यह दोनों light rays जिस जगह पर meet कर रही है, उस जगह पर क्या बनेगी, उस जगह बनेगी image, हर बार आपको ऐसा ही काम करना है, तो यहाँ पर क्या बनेगी, image बनेगी, मैं चीज समझ गये, सारा का light ray है, यह कौन सी light ray है, यह refracted है, यह कौन सी है, refracted, और यह क्या है, यह normal है, surface पर normal, यह कोई light ray नहीं है, यह simple normal है, अच्छा, यह object है, ओ, यह image है आई, और जहाँ पर normal strike करता है, उस जगह का हम center of curvature बोलते हैं, क्या बोलते हैं, center of curvature, यह हो गया pole, pole से पास होने वाल light ray undeviated जाती है, pole और center से पास होने वाल light ray, ठेक है, देखो ज़रा, तो यह जा रही है, अब ही हम कहा करेंगे, कि सभी का nomenclature कर देंगे, इक distance बगरा का है, लेकिन उससे पहले, आपको यहाँ पर तीन angle बताने होते हैं, ठेक है, तो सबसे पहले मैं आप आपको angles की बात करूँ, तो ध्यान से देखना, ध्यान से देखना कि incident ray, यह light ray कौन से है, यह light ray normal है, ना, normal है, normal है, तो incident ray और normal के बीच में कौनसा angle बताया जाता है, आप इमानदारी से बताओ मुझे, incident ray और यह normal के बीच में कौनसा angle होता है, answer है, angle of incidence बताओ, कोई problem नहीं, टेक इसके बाद नॉर्मल और रिफ्रैक्टेड रे के बीच में कौन सा एंगल होता है एंगल ओफ रिफ्रैक्शन तो आई और आर मैंने आपको डंग से बता दिये इंचिंट रे और नॉर्मल को ढूडना है पकड़ना है आप अंगल बता सकते हैं अच्छा अब यहां पर आपको तीन अंगल बताने है एक और शोटर एंगल कैसा शोटर छोटा वाला एंगल एक एंगल इंसिदेंट और प्रिंसिपल एक्सस किसा जिसको हम बोलते हैं अलफा एक एंगल रिफ्रैक्टेड रे और प्रिंसिपल एक्सिस के साज जिसको हम बोलते हैं बीटा और एक एंगल नॉर्मल और प्रिंसिपल एक्सिस के साज जिसको हम बोलते हैं गामा क्या बोलते हैं गामा इस तरीके से आपको यह उंगल्स यहां पर show करने हैं अब हम बात करते हैं distance की तो distance की हम बात कर लेते हैं सबसे पहले क्या है कि object और pole के बीच की distance क्या कहलाईगी यह देखो pole और object distance का है यू लेकिन हम sign convention के recording देखेंगे तो हम इसको minus u ले सकते हैं कि ले सकते हैं minus u क्योंकि यह left में जा रहा है ठीक है यहां कहें कि incident रहे के opposite direction में जा रहा है ठीक नाओ इसी प्रकार आप यहां पर समझे है कि यह क्या है यह pole से लेकर के यह center of curvature है तो यहां तक की distance को आप लेते हैं आर लेकिन यह right side है तो हमने इसको positive r ले लिया positive को दिखाने की ज़रूत नहीं है अच्छा इसके लावा pole से लेकर के जहां पर image का formation हो रहा है इस जगह तक की distance को हम लेते हैं थोड़ी सी line यह लहरा गई है तो हम इसको सीधी कर देते हैं तो यहां से लेकर के यहां तक की distance है हमने इसको क्या बोला image distance v अब द्यान से समझना यह आपने diagram बना दिया बस ऐसा ही diagram बनेगा हर case में बस तरीक अलग अलग हो जाएगा clear now angle वगर आपने बता दिये अब यहां पर क्या करना होता है कि आपको कुछ basic properties बता रहा हूं यह diagram आपने बनाया साथ में copy में अपने साथ साथ मेरे साथ साथ diagram बनाना यह diagram में आप भी देख रहे हो यह कुछ angle बाहर जा रहे है ठीक है यह आप इस तरीक इस देखो तो आप बस एक property याद रखेंगे क्या property हमेशा क्या होता है exterior angle is equal to sum of interior angle exterior angle is equal to sum of interior angle तो आपको बस यहाँ पर ध्यान देना है कि सबसे पहले हमें यहाँ पे दो angle चाहिए i और r क्योंकि हम small slow apply करेंगे mu is equal to sign i upon sign r तो वहाँ पर हमें जो है दो angles की जरौत पड़ेगी तो आई के लिए जैसे हम आई वाले angle को की value पता करना चाहते हैं तो हम यह देखेंगे कि जो आई i angle है यह कौन-कौन Si lazy lines के बीच में बन रहा है तीक है जैसे कि और उसी triangle में work करेंगे द्यान से देखना द्यान से देखना देखो यह leaderanners यह like sorry green से दिखा यह normal कि द्यान से देखो यह I जो angle बन रहा है यह जिन line से चिपक रहे ना बस उन्हीं दोनों line को पीछे की साइड कीच थो यह देखो यह आई, यह आई जो angle है, यह आई अंगल यह तो normal के साथ है और दूसरा incident ray के साथ देखो, यह incident re ना एक normal और incident ray के साथ तो आप जब भी i की बात करेंगे ना, देखो normal incident ray यहां मिल रही है और नॉरमल यहां मिल रहा है तो जब भी हम i angle की बात करेंगे ना तु यहां पर एक triangle लेंगे ठीक है यहुहला let's say मैं इस point को नाम देता हूं M क्या नाम देता ह tbsp m' चलो तो यह point हो गया एंज ठीक अभी का क्या करते हैं ये राइट इंगल ट्र एंगर यहा सायद मुझे नहीं देख रहा है और यहां पर आप बिल्कुल यह मानके चलें कि लैंस जब थिन लैंस होता है तो पॉइंग यह जो M और N आप देख रहे हैं यह M और N वाले जो point है इनको close एकदम past past में माना जाता है ठीक है तो हम यहाँ पर यह assumption लिख लेते हैं कि जो point MN है यह क्या है यह point दोनों sorry यह P और N है here P and N are very close to each other ठीक है बात समझना अब reflection formula निकालने तो अब यह दोनों close है नहीं दूसरे के तो आप याद रखें कि जो distance O P की होगी वही distance हम O N की मानेंगे ठीक है जो distance मान के चलो P C की होगी वही distance हम P N की मानेंगे clear है यानि कि आप यह मानें कि यह जो point N है यह पोल के बहुत पास में है clear है यह हमारा assumption है अब कैसे derivation को करा जाता है इसके basically दो तिन step है जैसे आपको यहाँ पे दिख रहा है यह I वाला angle जैसे आपको यहाँ पे यह I वाला angle दिखाई पढ़ रहा है यह देखो यह I angle किस-किस के बीच में है देखो हमें refractive index का formula होता है sine I upon sine R तो वहाँ पे में I और R चाहिए होता है तो I निकालने के लिए हम क्या करेंगे मतलब I angle कितना है यह निकालने के लिए हम क्या करेंगे कि देखेंगे कि I किस-किस के कौन से triangle में बन रहा है तो सबसे पहले देखो I जो angle बन रहा है यह कौन से light ray से बन रहा है तो देखो यह दो line से चिपका है आई वाले angle एक orange से और यह green से तो green वाले light ray जा रहा है C पे और orange वाली आ रहा है O पे और यह खुद point रखा है M पे तो यह जो OMC triangle है यहां से हम I angle को find out करेंगे इसी प्रकार हर वार का rule बता रहा हूँ मैं अब देखो ज़रा यह R वाला जो angle है यह कौन कौन से light ray को touch कर आए यह refracted यह यह वाले light को touch कर आए जो की कहा जा रही है I पे यह खुद कहा रखा है M पे ठीक है और इसके बाद देखो ज़रा यह light ray इसके साथ भी तो बन रहा है angle R तो यह कहां पहुँच रही है C पे तो C, M, I यह वाले triangle से हम क्या लेंगे R angle लेंगे ठीक है अब ध्यान से देखो ज़रा आपको बस दो step में सारा काम हो जाएगा आपका जैसे आपने angle I और R लेंगे ढूंड लिया न सबसे पहले आपको करना है I की value find out करो फिर आप R की value find out करो और apply snails law snails law को apply कर दो apply snails law बस इतना सा काम आपको करना है यह अगर आपने कर दिया दो step में आराम से derivation complete हो जाएगा I को निकालो R को निकालो और snails law को apply कर दो अब यह जो पूरा जो system है यह हम यहाँ पर ले करके आजाते हैं चले तो अभी यहाँ पर दहां से देखिए आप कि यहाँ पर यह क्या हो रहा है कि हमने माना कि सबसे पहले एक और assumption हमें यहाँ पर करना है assumption नहीं है यह हम actual में condition है कि हमने माल लिए कि जो rarer medium है उसका refractive index है mu1 कितना है mu1 ठीक है और जो denser medium है जो denser medium है उसका refractive index हम माल लेते है mu2 बस देखो तो हमने कहा करा पहले I की value निकाल लेते हैं पहले I की value तो I की value निकालने के लिए हमने कौन कौन से triangle work करते है M O C तो in triangle M O C ठीक है यह मैं इसको लिख देता हूँ C O M ठीक है O यह सौरी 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 C M O इस जगे पर बन रहा है ना इसलिए मैंने M को बीच में लिए आया है बस बागी कोई दिक्कत नहीं है ना अब इदान से देखो अभी क्या है किस triangle C M O में यह देखिए बाहर वाला angle कौन सा है बाहर वाला angle I है और अंदर वाले angle alpha और gamma है तो हम ऐसे लेखेंगे बाहर वाला is equal to दोनों अंदर वाले alpha प्लस gamma इसी दरीके से हम R वाले triangle की बात करते है तो C M I इन triangle C M I इन triangle C M I अभी दान से देखिए कि angle बाहर वाला इस वाले triangle में इस triangle में दान से देखो कि R और बीटा दो अंदर बन रहे है बाहर कौन बन रहा है बाहर बन रहा है गामा बार कौन बन रहा है गामा तो यहाँ पे लिखोंगा कि गामा इस एक्वल टू आर प्लस बीटा तो यहाँ से जो आर की वैल्यू आ जाएगी यह आ जाएगी गामा माइनस बीटा ठीक है यह अपने पास आर की वैल्यू हो गई यह अपने पास i की value हो गई ठीक है? अभी होता क्या है कि हमें यहाँ पे स्नेल स्लोई अपलाई करना है लेकिन स्नेल स्लोई अपलाई करेंगे तो वहाँ पे i और r की value रखी जाएंगी और अब जब i की value रखी जाएंगी तो alpha प्लस गामा आएगा उसकी जगए r की value रखी जाएंगी तो gamma माइनस बीटा आएगा तो अभी हमें क्या करना है कि पहले से यह alpha बीटा गामा की values को निकाल की रखेंगे तो यहाँ पर आप एक चीज़ याद रखें कि यहाँ पर हमें मानना होता है कि बहुत since since angles are very small are very small we consider कभी angle बहुत छोटा हो ना तो 10 alpha को या 10 theta को आप theta assume करते हैं क्या assume करते हैं theta ठीक है तो हम ऐसा बोल सकते है कि अगर मुझे alpha की value चाहिए या gamma की value चाहिए या beta की value चाहिए तो मैं 10 alpha, 10 beta और 10 gamma से निकाल सकता हूँ तो यहां से मैं क्या निकालता हूँ alpha, beta और gamma की value अब देखो मैं यहां पे निकालूँगा alpha की value alpha की value 10 alpha की value के बराबर होगी कोई यह छोटे angles बन रहे हैं इसके अंदर यह हमारा assumption है ठीक नाव तो अभी alpha के लिए आप यह देखो अगर मुझे 10 alpha लगाना है तो perpendicular upon base लगेगा न तो perpendicular देखो alpha वाला angle कौन सा है यह है यह है न alpha वाला angle तो alpha वाला triangle को अगर मैं देखोंगा तो कौन सा angle बन रहा है देखो द्यान से देखना ज़रा तो यह alpha के लिए यह तो perpendicular हो गया perpendicular हो गया perpendicular हो गया MN upon यह हो गया base यह क्या हो गया base ठीक है P और N दोनों बराबर हैं तो क्या distance हो गई base की यह हो गई minus U इसी प्रकार से हम यह देखें कि बीटा is equal to 10 बीटा और इसकी value निकालते हैं तो बीटा वाले triangle देखो बीटा यहां पर बन रहा है यहां पर यहां बन रहा है तो यह वाले triangle में वार्क करेंगे यह वाले triangle में तो बीटा के लिए वार्क कर रहे हैं तो formula क्या बनेगा MN perpendicular upon base पर पेंडिकुलर अपन बेस तो बेस क्या है वी कि आई तक इतना ही है ना ठीक है इसके बाद देखिए जरा अब मुझे करना है गामा के लिए तो गामा is equal to 10 गामा is equal to perpendicular upon गामा यहां तक बन रहा है ना गामा यहां तक बन रहा है तो परपेंडिकुलर अपन बेस तो परपेंडिकुलर है MN और बेस क्या है यहां थक पॉइंट सी तक तो पॉइंट सी तक distance लिए है आर जो की positive है बस इन values को हम place करेंगे द्यान से देख लिया diagram द्यान से देख लिया ठीक है तो अगला step हमारा यह हो जाता है apply snell's law now by snell's law तो snell's law का कहता है sign i upon sign r ठीक है mu is equal to sign i upon sign r लेकिन इस बार आप यह देखिए कि light कौन से medium से कौन से medium में जा रही है one से two में जा रही है ना light कहां से जा रही है one से two में जा रही है तो one mu two is equal to sign i upon sign r तो इसको हम कहा लिख सकते है mu two upon mu one ठीक है यह सारी चीजें कैसे बदलती हैं यह मैंने आपको previous वीडियो में सिखाया हुआ है sign i अब देखो यहाँ पर फिर से assumption हमने क्या बोला कि यह angles बहुत छोटे हैं यह angles कैसे हैं यह angles कैसे हैं बहुत छोटे हैं तो जब बहुत छोटे angle हो है ना तो हम उसको 10 alpha जैसे alpha जो है angle है मुझे value निकालनी है तो मैंने क्या मान लिए 10 alpha तीक है इसी परकार जब बहुत छोटा angle होता है तो हम उसको क्या consider करते हैं जो sign लिखा है sign theta को हम theta consider करते हैं तो आप याद रखिए हमेशा किए यह rule है for very small angle इसको बोलते हैं sign angle approximation for very small angle ठीक है sign theta याईनि कि sign i is equal to i similarly sign r is approximately equal to r ठीक है जब angle बहुत छोटे होते हैं तो यह कुछ assumptions होते हैं ठीक है अगर only i लिखा होता तो पता किसके बरावर मानते हैं 10i के बरावर लेकर अगर यह sign i लिखा है अब मैं चाहता हूँ sign 1 अट जाएगा कि यह angle बहुत छोटा है ठीक है इसलिए हमने क्या करा है इसको simple i मान दिया ठीक now अभी देखिए तो हम क्या करेंगे कि यहाँ पर 1 mu2 है तो light जा रही है mu2 मतब यह है mu2 upon mu1 ठीक है now तो इसको हमने क्या लेखा i upon r अब हम क्या करेंगे cross multiply cross multiply करा तो क्या आगया mu2 into r और is equal to mu1 into i बस यह rule आभ याद रखें इसके बाद क्या होगा द्यान से देखो mu2 की value तो mu2 है r की value बताओं हमने क्याEMis a r की value निकालि है साथ gamma minus β etti द्यान से देखो gamma minus बीटा तो हम यह आप लग देते मैं गामा minus बीटा r की जगेए mu1 डाई की value हमने क्या निकालि है i की value निकालि हमने alpha plus गामा क्या निकाली है अल्फा प्लस गामा ठीक है मूटू आप ध्यान से देखिए मैं आपको बार बार नहीं बताऊंगा मतलब पीछे स्लाइड पलटके तो आप यहां पर एक बार जान से देख लो कि वैल्यूज क्या क्या है देखो अल्फा की वैल्यू एमेन अपॉन यहां से वैल्यूज उठाएंगे अभी तो अल्फा की वैल्यू आप देख रहे हो क्या है गामा की वैल्यू क्या है mn upon minus का gamma की value plus का r है mn upon plus का r ठीक है इसके बाद minus beta की value देखो mn upon beta image ip बन रहा तो mn upon v है mu1 alpha की value alpha objective बन रहा था तो mn upon minus का u है plus gamma की value mn upon plus का r है यह हमने कुछ नहीं करा बस alpha beta gamma की तीनों जगे से values उठा के रख दी अब हम क्या करेंगे अब आपको यहाँ पे कुछ चीदे दिखाई भी पड़ रही होंगी कि यह mu2 लिखा है और यहाँ से mn common आ गया और mu2 लिखा है यह mn common आ गया और अंदर क्या बचा अंदर बचा है one upon r minus one upon b ठीक है ध्यान से देखना सारी जी समझ में आ रही है इतने आराम आराम समझा रहा हूं कि आपको सब बच्चों को समझ में आ जाना चाहिए ठीक इसके बाद ध्यान से देखो इसके बाद यहाँ पर क्या बचा है यहाँ पर mu1 लिखा है और mn common आ गया तो यहाँ पर देखो क्या बचा है यहाँ पर minus का one upon u और plus का one upon r बस almost खतम हो गया ठीक है चलो इसके बाद देखिए जरा mn से mn कट जाएगा यहाँ पर mu2 का into अंदर भी हो जाएगा तो mu2 into r upon mu2 into v यहाँ पर देखो इसी परकार से यहाँ पर mu1 का into अंदर हो गया तो mu1 upon minus का u plus mu1 upon r प्लस यहाँ पर कोई problem नहीं होने चाहिए आपको अब हम क्या करेंगे कि r r को एक side कर लेंगे तो mu2 upon minus का v है ना चलो ठीक है तो mu2 upon r यह लिखा है mu1 upon r इस side आएगा तो minus का हो जाएगा ठीक यहाँ पर देखो यह minus का mu1 upon u लिखा है यह देखो यह minus का mu2 upon v side आएगा तो plus का हो जाएगा बन गया formula अभी मैं इसको थोड़ा सा flip करके ऐसे लिख देता हूँ देखना इस वाली side को मैं यहाँ पर लिख देता हूँ तो mu2 upon v minus mu1 upon u is equal to mu2 यह LCM ले लोगा ना LCM तो नीचे ऐसे आजाएगा तो mu2 minus mu1 upon r यह जो है derivation हो गया reflection formula के लिए किसके लिए हो गया reflection formula के लिए यह आपने इसको derive कर दिया बताओ बहुत आसान है आपको लग रहा था tough लेकिन यह काफी आसान है तीक है आपको एक और बार डाइगराम बना के दिखाऊंगा लेकिन इस बार दूसरा दूसरे case वाला ताकि आपको बढ़िया से clear हो जाए अच्छा यहां पर यह मानके चलिए अगर rarer medium अभी हमने mu1 माना था उसको refractive index मानके चलो कि यदि rarer medium जो है air है if rarer medium is air ठीक है तो हम mu1 की जए में क्या मान सकते है one ठीक है और if ठीक है mu1 की जगह में क्या माना one माना और इसका वाद हमने मान लिया के and if और यदि mu2 की जगह mu मान ले तो देखो file formula क्या बनता है जरा इस पर नजर डालना mu2 की जगह हम क्या मान ले only mu तो यह बन गया mu upon v minus one upon u is equal to mu minus one upon r यह formula बन गया इस दम छोटू सा formula ठेक है यह बहुत आसान है आपको अभी यह समझ में आया होगा ठेक है आप चाहो तो उसका screenshot ले सकते हैं कैसे हमने diagram बनाया देखो यह diagram ने चाहे concave surface पे हो चाहे convex पे है ना object अगर rarer medium में रखा है तो formula आपका यही बनने वाला है ठेक है चलिए उमीद करता हूं समझ माया होगा ठेक चलो आगे बढ़ते हैं और इस बार मैं आपको बताता हूं कि यदि object जो है यह denser medium में रखा जाएगा तो किस तरीके से ray diagram बनेगा एक-एक स्टेप सेम है एक-एक स्टेप सेम है ठीक है अब मैं आपको फिर दूसरा भी डेरिवेशन अलके बिल्कुल immediate effect में करके दिखा दूंगा ताकि आपके प्रैक्टिस हो जाए इस बार हमने क्या माना कि जो object है मारा यह का रखा है denser medium में का रखा है denser medium में सर इस साइड को बना रहे है denser medium क्योंकि देखो क्या होता है कि हर बार हमने यही माना है हर बार हमने यही माना है कि light हम left side है ताकि औक सब्सक्राइब लेते हैं तो इस रिसाप से हम काम करेंगे साइन कंवेंशन बदल जाएंगे और सारी चीजें एकदम सेम रहेंगे तो कि अब यह दो इस बार कंडिशन क्या है रिफ्रेक्शन का हो रहा है कौन से सर्फेस परा तो रिफ्रैक्शन एच यह समझ गए न तो काम हो जाएगा लीफ्रैक्शन एट जा है यह kौण Championships like इसमें सभ्राइबरिकल सर्पेज यह कॉनभड सर्फेज में रेंअ है लेकिन टे ratio हैं लेकिन कॉन कॉण एंड इमेज इन रेरल मेडियम तो बस यह आपको याद रखना है कॉन्वेक्स का बनाना बताऊंगा आप समझ जाएंगे आराम से कोई दिक्कत नहीं होगा आपको पहला काम सबसे पहला काम होता है कि हम रे डाइग्राम बनाएं तो लेट से यह मेरे पास एक ऑब्जेक्ट ह नाम दिया हो यह यहां से लाइट गई ऐसे अब इधान समझना यह कौन सी लाइट है यह इंसिडेंट है कौन सी है इंसिडेंट है ठेक है इसके बाद यह मैंने बनाया यहां पर नॉर्मल तो नॉर्मल टूदा सर्फेस कुछ इस तरीके से बनेगा यह क्या है इस सर्फेस क्या हो गया यह normal हो गया जहां पे normal strike करता है वहां पर हम point देते हैं сी up अभी दान से देखना यह लाई together यह light ray यह light ray ऐसे जा रही थी थे क्या एस तरीके से लेकिन अभी किहा होगा अभी यह light ray क्या करेगा अभी यह light ray rarer medium में जा रही है न तो यह अवे फ्रॉम दा नॉर्मल भागेगी कहा भागेगी अवे फ्रॉम दा नॉर्मल दो साइड जा सकती है अवे फ्रॉम दा नॉर्मल दो साइड होता है यह यहां भी भाग सकती है और यहां भी भाग सकती है यह दोनों अवे फ्रॉम दा नॉर्मल है ठीक है तो जब आपको जब आपको denser में object रखा है और denser में ही image बनानी है तो इस side भगा दो हम इस light ray को यहाँ reflect करा लेंगे देखो ज़रा समझा दूँगा, सब समझा दूँगा तो सबसे बहले, मान के चलो हमें image यहाँ बनानी है, तो यह light ray कहाँ भागेगी normal से दूर, तो normal यह इस से दूर भागना है तो हमने इसको यहाँ बेंड करा दिया और light जो है, यहाँ पर आकरे कहीं जो है, strike कर गई और एक light ray हमने क्या बोला, एक light ray सीधे आई थी सीधे आने वाई light ray को हमने यहाँ पर ऐसे मिला दिया ठीक है, चलिए अभी का हो रहा है, अभी कुछ नहीं हो रहा है अब यहाँ पर देखो जरा यह अंगल क्या बन जाएगा, यह अंगल alpha, image के साथ अंगल beta, और यहाँ पर angle gamma, छोटा वाला angle लेना है, टेक चलिए यह image है, I, यह object है ओ, इस तरीक से हमने बनाया angles की बात कर लेते हैं, जरा normal और incident ray के साथ angle बनेगा, I तो बदाओ मुझे जरा, यहाँ पर I, यह यहाँ पर यह वाला triangle देख रहा है, I, alpha, gamma तो आप इसको पकड़ो जरा यहाँ पर देखना, तो gamma जो है बहार वाला angle है, यहाँ पर I और alpha दोनों अंदर वाले angle हैं, तो यहाँ पर I की value हो जाएगी, gamma माइनस alpha वदा कोई problem नहीं अब यहाँ पर देखिए जरा normal का है, normal यह है green वाल light normal है, यह कौन सी light है, यह refracted light है तो यह वाले angle हो जाएगा angle of reflection, तो अभी हम कौन कौन सी light को पकड़ें, यह वाली orange light को पकड़ा जाए, और यह वाली green light को पकड़ा जाए, तो यहाँ पर आप यह देखिए, यहां पर देखो जरा, कि यह ऊभी तो इसके अंदर आप यह देखें, कि R जो है, बहार वाला angle है, गामा प्लस बीटा अंदर वाले अंगल है तो यहां से मैं I की वैल्यू मिल गई और R की वैल्यू मिल गई इस बार आप यह देखें कि object जो है यह point P हो गया यहां पर आप एक normal draw कर सकते हैं तो यह N हो जाएगा यह M हो जाएगा यह जो है यह हो जाएगा आपका minus U यह center of curvature है तो यह हो जाएगा आपका minus R और image पिछले बार भी positive consider गई थी distance और इस बार भी बस एक-एक step से में एक-एक single step से में अब जो है कुछ भी नहीं बदलेगा बस triangle बगारा के नाम बदल सकते हैं बात समझ में आई आपको clear होगी एकदम crystal clear बहुत सही comment section में आपका इंतजार करूँगा अब मान के चलो कि same diagram हमें बनाना होता मतलब यह इस बार देखो reflection हो रहा है object कहा रखा है यह denser medium है कहा रखा है denser medium और यह क्या है यह rarer medium है ठीक है अब इस बार light कहा जा रही है medium 2 से जा रही है यह कौन सा medium है इसका refractive index है mu2 और इसका refractive index है mu1 ठीक है light जा रही है medium 2 से medium 1 में तो यहां पर का लिखा जाएगा mu1 upon mu2 is equal to i upon r sign angle बहुत छोटा है mu1 into r is equal to mu2 into i अब इनको solve गरेंगे तो final जो answer आएगा आपका अब तो होई गया कराई देता हूँ ठीक है जान से देखो तो mu1 into r की value क्या है gamma plus beta ठीक है और mu2 into i की value क्या है देखो ज़रा gamma minus alpha clear हो रही है बात समझ में रही है mu1 into gamma की value क्या है gamma की value फिर से आप निकालोगे gamma यहाँ पर बन रहा है तो mn upon mn upon यहाँ तक की distance क्या है minus का r ठीक है तो mn दोनों का common आजाएगा तो mn यहाँ लिख देता हूँ 1 upon minus का r ठीक है plus beta बीटा देखो बीटा यहाँ से यह mn है यह mn height है बीटा के लिए distance क्या है image i ठीक है तो यह 1 upon v हो जाएगा यहाँ पर mn दोनों साइड common आजाएगा तीक अब gamma की जगे फिर से हम क्या लिखेंगे minus का 1 upon r ठीक और इसके बाद minus alpha अब alpha की value क्या है यहाँ से देखो alpha यहाँ तक है न तो mn upon minus का u हो जाएगा तो minus का u है तो मैं इसको mn तो अपने बाद नकाल लिया तो यह हो जाएगा plus का u ठीक ध्यान से देखना है अभी क्या होगा कि mn से तो mn कट गया यहाँ पे क्या बच रहा है यहाँ बच रहा है mu1 upon minus का r यहाँ बच रहा है mu1 upon plus का v ठीक अच्छा यहाँ बच रहा है mu2 upon minus का r और यहाँ बच रहा है mu2 upon u ठीक मैं r वाले को excite कर लेता हूँ u वगरा वाले को excite कर लेता हूँ ठीक है द्यान से देखना है यह लिखा है mu1 minus का mu1 है minus का mu1 upon r ठीक है यह minus का mu1 upon r में side बेतेता हूँ तो यह plus का mu1 upon R हो जाएगा क्या आपको नीचे दिखाई पढ़ रहा है ठीक है बहुत सही यह minus का इस side आएगा तो plus का हो जाएगा और यहाँ पे minus का mu2 upon R already लिखा है लिखा है बहुत सही अब देखिए यह mu1 upon B यहाँ लिखा है positive यह is side आएगा mu2 upon U तो यह यहाँ हो जाएगा minus का बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया भाईसा बहुत बढ़िया खतम हो गया आप यहाँ पर यह देखो कि इस बार जो derivation का result आया है वो क्या आया है इस बार result यह आया है कि mu1 upon B minus 1 mu2 upon U is equal to mu1 minus mu2 upon R पहले वाले case में और अब वाले case में क्या अंतर है बस वो आपको समझ रहा है पहले वाले case में क्या था कि जहाँ पर mu2 लिखाता वहाँ अब mu1 है जहाँ पर mu1 लिखाता वहाँ अब mu2 है इसका मतलब यह हो गया देखो ज़रा यहाँ भी interchange हो गया इसका मतलब यह हो गया कि जब rarer से denser में जो formula बनेगा denser से rarer में बस उस formula में refractive index की value interchange हो जाएगी बस आपको यह बात याद रखनी है बस आपको यह बात याद रखनी है अब मैं आपको same जो है अब मैं derivation नहीं करा हूँगा अब मैं आपको diagram बनाना बताऊँगा कि कहाँ पर किस चीज़ का कैसा diagram बनेगा आगे बढ़ जाते हैं जरा आप इसका screenshot ले सकते हैं अभी हम क्या करते हैं आपको बताते हैं एक और diagram जिसके अंदर convex spherical surface में हम same side पर object होगा और same side पर ही image बनाएंगे ऐसी image को virtual image कहा जाएगा तो सबसे पहला काम हम यह करते हैं कि सबसे पहले हमें convex surface बना लेते हैं तो यह हमारे पास convex surface हो गई ठीक नाव यहां पर यह हमने बना ली यह बीच में एक access principal access हमने इसको नाम दे दिया ठीक है इसके बाद यहां पर हमने object रख दिया इस जगह पे object हो गया तो भाई एक light रहे इस तरह से जाएगी यहां से जिसको हम क्या बोलेंगे यह incident light है कौन सी light है यह incident light है ठेक है इसके बाद मैं यहां पे लिख देता हूँ incident इसके बाद जिस जगह पे light touch करती है वहाँ पर हम इसके बाद आप जानते हैं कि यह light वैसे तो ऐसे ही जाती लेकिन क्योंकि medium चेंज हो गया तो इस light को हलका सा bend कराएंगे अगर मुझे चाहिए कि image मेरी दूसरी side बने तो मैं कहा करूंगा कि यहां पर जो है इसको ज़्यादा bend करा दूँगा लेकिन अगर मैं चाहता हूँ कि image यहां पर नहीं same side बननी चाहिए तो क्या करूंगा कि इसको मैं बहुत ज़्यादा bend ना कराते हुए वह इसको हलका सा bend करा दूँगा यह हलका सा bend हो गई यह हलका सा bend हो गई तो आप यहां पर देखिए तो आप यह समझो कि refracted light अब देखना अगर एक light यहां से जा रही है ऐसे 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 और यह एक light है तो यह दोनो light जो होंगी यह दोनो light कभी meet तो नहीं करेंगी तो image का formation यहां पर इस side तो होगा नहीं अब हम क्या करेंगे इस light ray को पीछे retrace करेंगे जहां पर light meet कर जाएंगे वहीं पर होगी आप इसको dotted line से दिखा सकते हैं ठीक है तो हम इसको यह dotted line से दिखा देते हैं यह कौन सी light है यह refracted का retrace है यह refracted ray को हमने पीछे retrace करा है तो अब अगर आपसे तो यह यहां पर image form होती होई हमें नज़र आईगी ठीक तो यह virtual image करना आईगी clear है ठीक क्यों योगी object हो लाइट हर direction में निकल रही है यहां भी रिकल रही है यहां भी रिकल रही है ठीक है तो देखो अब इसके बाद angle कैसे पहचानेंगे तो बड़ी simple सी बात है दियान से समझे देखो ज़रा बहुत simple सी बात है क्या करना होता है आपको तो हर बार की तरह normal पकड़ना है तो देखो ज़रा यह normal और इन दोने के बीच में छोटा angle कौनसा देखो यह angle कौनसा है यह angle R है कौनसा angle है आ रहे हैं अच्छा यहां पर नहीं दिखाना चाहते हो तो अंदर दिखा सकते हो आप तो सबसे पहले पहले तुम्हें alpha बना दूँ अलफा ऑब्जेक्ट और प्रिंसिपल के साथ alpha ठीक है इसके साथ गामा image के साथ बीटा अच्छा ठीक है नॉर्मल और incident लाइट रहे कौनसी है देखना ज़रा यह नॉर्मल है और incident है तो यह वाला एंगल क्या बन जाएगा यह वाला एंगल बन जाएगा यह नॉर्मल पताविए ऐसके सकते हैं आप यहां बता सकते हैं इन दोनों के बीच में जा रही है तो angle r बताना है तो angle exterior angle है r is equal to तिक ये वाले triangle है work कर लो तो आपको r is equal to क्या मिल जाएगा बीटा प्लस गामा इस तरीके से आप तो solve कर सकते हैं i आपको पता ही है i की जगे पे क्या लिखना है आपको dance देखो i इन दोनों के बीच में है तो इन दोनों को पकड़ने वाली light कौन सी है ये देखो ये yellow line को पकड़े है i और red को तो i is equal to alpha प्लस गामा ये हो जाएगा अब आपको और बार के तरह solve करना है इस बार क्या होगा इ ठीक है जो की positive होगी ये distance आपकी object रखा है तो minus you और ये distance आपकी यहाँ पर image बन रही है तो minus we solve करेंगे answer आजाएगा बताओ clear हो गई अब मैं आपको एक और बताता हूं जिसमें concave spherical surface की बात करी जाएगी मुझे उम्मीद है बढ़िया से practice मैं आपको करा पा रहा हूंगा और आप भी खुद से एक बार practice करिएगा so that आपको यहाँ पर clarity हो जाए तरीके से ठीक है खु उनके spherical surface हो गई ठीक solve करने का तरीका बिल्कुल सेम है ठीक सबसे पहले object रखेंगे तो object हमने यह रखा यह रखा object और इसको लेकर करके यहां strike करा दिया ठीक है हलका सा चलो उपर की side भी करा सकते है इस पर अपने normal ड्रॉ करा यहां पर इस जगह पर तो हमने देखा सबसे प तो हमने इसको बोला कि भाई सब यह क्या है तुम कौन हो तुम normal हो यह कौन है यह normal है कौन है normal है ठीक है normal to the surface ठीक आप देखो यहां पर जो angle बन रहा है यह exact angle 90 degree बन रहा है इसलिए हमने इसी को बोला normal to the surface ठीक है चलिए इसके बाद अब light यह कहा जा रही थी यह light जा रही ग्यांसे देखना यह white वर light incident है तो यह light कहा जा रही थी यह जा रही थी यहां पर और normal कहा है normal है यहां पर तो आप मुझे पताओ ज़रा कि यह rarer medium है यह denser medium है तो light कहां bend होगी पताओ ज़रा मुझे light कहां bend होगी बताओ ज़रा थोड़ा सा बढ़ा कर लेते हैं इसको तो light कहां bend होगी light bend होगी देखो नौर्मल के पास denser medium में light towards the normal bend होते है यानि कि light bend हो करके कुछ इस direction में bend हो जाएगी तो बताओ यह आप यहां भी दान से देख रहे हैं यह जो मैंने yellow line से बताई है यह yellow line क्या बता रही है यह बता रही है यह बता रही रिफ्रेक्टेड रिफ्रेक्टेड रे बता रही है ठीक है रिफ्रेक्टेड रे बता रही है बस अब आपको यहां पर इसको पीछे retrace कर लेना है तो यहां पर जो है आपकी image का formation हो जागा फिर से यह आई हो गया यह alpha है यह beta है और यह gamma है अब आपको मैंने यह सारी technique बता दी है मैं spherical surface के लिए solve तो आप इसको करीब आएंगे ठीक यह हमारे पास कौन सी सर्फेज है कौन के स्पेरिकल सर्फेज ऐसी होती है यह इसका denser medium है denser है ना तो देखो हम क्या करेंगे यहां पर अब इस बार अगर object कहां रखना हो denser medium में कहां रखना है denser medium में object रखना है ठीक है देखो इसकी cave open है ना इसलिए हमने इसको कौन के स्पेरिकल सर्फेस बोला है ठीक है तो देखो यहां पर हमने object रख दिया यहां पर आपने यह light ray ऐसे strike करी यह normal हो गया rarer medium में light जाती है तो क्या होता है देखो यह denser medium है denser है और यह क्या है यह rarer medium है तो जरा मुझे यह बताइए कि यह light वैसे तो जा रही थी सीधे ठीक है अब अब इमानदारी से मुझे यह बताओ कि अब light को क्या हुआ है अब light को कुछ ऐसा हुआ है कि साथ के यह तो हो गया normal तो light rarer medium में normal से दूर भागती है तो अब इससे बात है नीचे तो नहीं आएगी तो कहां जाएगी सर यह यह जाएगी ऊपर की साइड मतलब यह कुछ ऐसे बैंड हो जाएगी तो इसको पीछे खीच लो यहां पर आपकी इमेज बन जाई को कि वही refracted light rarer है यह incident light rarer है बचाओ बताओ मुझे इतना आपको समझ में आया क्या अगर आपको इतनी practice कराने के बाद समझ में नहीं आया तो समझ लेना कि आपको एक बार और देखने की जरूत है अराम से समझ में आ जाएगा घबराना मत थोड़ा सा मैं इसको conclusion पे लेकर के आत ले अगर object rarer medium में और image denser medium में बन रही है तो चाहे concave spherical surface हो या convex spherical surface एक बार फिर कहूंगा object rarer में है image denser में है तो surface चाहे कोई सी भी हो चाहे concave या convex जो हाल होने वाला है result होने वाला है वो same होने वाला है तिक जब object rarer में image denser में तो mu2 by v minus mu1 by u mu2 minus mu1 upon r ये चलने वाला है लेकिन जब ऐसा हो जाए कि object dancer में और image rarer में that means dancer to rarer तो बस इन दोनों के places को interchange कर देते हैं यैसे V के उपर mu2 था इस बार mu1 है clear है ठेक अच्छा V, U इन सब को मारो गोली ठीक है बस आपको एक बात याद रखनी है कि rarer to dancer वाले case में mu2 upon image distance होता है mu1 upon object distance होता है mu2 minus mu1 upon radius of curvature होता है बोला सर ऐसा क्यों कि अभी हम lens maker formula derive करेंगे तो वहाँ पर यूवी से confused हो सकते हैं लेकिन image distance object distance confused नहीं होंगे एक और चीज़ जब हम यह कहते हैं कि let's say mu1 की value 1 है तो formula आप जानते हैं क्या बनता है mu upon v यह general formula यह use करेंगे minus 1 upon u और यह हो जाएगा mu minus 1 upon r ठीक है याद रखेंगे यह rarer to dancer है dancer to rarer में भी अब आप समझदा रहे इतने ठीक है आप इसका screenshot ले सकते हैं यह मतलब यह मत सोचे कि concave के लिए सब के लिए same है बस condition rarer to dancer वाली होने वाली है dancer to rarer वाली screenshot ले सकते हैं उम्मिद करूँगा समझ में आएगा टेलिग्राम पे note share कर दूँगा आप जरूर से मुझे यहां तक comment करके बताना कि sir मुझे समझ में आ रहा है मुझे समझ में आ चुका है ठीक है एक गंटा पूरा अपना spherical surfaces पर ही हो गया ठीक तो मैं उम्मिद गरूँगा आपको समझ में यहां तक आया होगा ठीक है आगे बढ़ जाते हैं अब next में क्या मिल रहा है जरा यहां पे देखते हैं कि और path को बदल करके या तो यह एक जगह पर ही जो है सुकडा सकती है यानि converge कर सकती है या उनको फैला सकती है यानि कि diverge कर सकती है तो lens जो है बेसिकलिए हमारे दो टाइप के होते हैं convex lens और concave lens लेंज अगर यह parallel आ रही है यह सुकडा देता है सुकडा देता है मतलब converge गरा देता है ठीक है और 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 concave lens इस तरह से light को फैला देता है बताओ जरा clear है ठीक convex lens और concave lens का इस्तमाल हम कहां कहां करते हैं यह देख लेना Convex lens आप जानते हैं ऐसा दिखाई पड़ता है Concave lens ऐसा दिखाई पड़ता है ठीक है याद रखेंगे चलो आगे बढ़ते मैं आपको इनके users बताता हूं तो आप इनको daily life से connect कर पाएंगे जहां जहां पर हमें चीजों को सबको magnify करके बढ़ा करके देखना है तो microscope में जो यूज होता है वह होता है आपका किसका microscope में यूज होता है Convex lens का ठीक है इसी तरह से यह आपका compound microscope है तो यह आपका simple microscope है simple microscope कहा जाता है simple आपका reading lens से जैसे कभी आप watch सही करबाने गए हो ठीक है तो क्योंकि घड़ी में ज watch repair करने वाले अंकल जो है यह इस lens का ज्यादा यूज करते हैं बाकि जैसे पहले इसका बहुत जाता यूज होता था न्यूज पिपर वगरा पढ़ने में लेकिन आज क्यालवपन देखते हैं कि कम ही रोग यूज करते हैं लेकिन फिर भी हमें पता होने ची यह क्या है मैग रेटिना पर इंसिडेंट कराना बिल्कुल रेटिना पर जाकर के उनको कनेक्ट कराना है तो यह काम किसका होता है यह काम आखों का होता है अब आखें तो जो है जैसी लाइट आई वैसे एंटर कराती है लेकिन आखों के अंदर जो लेंस यूज होता है यह कॉन्वेक्स ल लेंस क्या है अभी देखो थोड़ा सा पांच मिट रिवाइंड करो ज़रा मैंने आपसे कहा कि लेंस जो है यह दो ट्रांस्पेरेंट रिफ्रेक्टिंग सर्फिस जिनके आर पर लाइट जा सकती है वह कांच का भी हो सकता है और नॉर्मल जो है जैली टाइप मेटेरियल का भ फोकस कऱाता है इसको हम क Constitution कह रहे हैं इसके लाबह इसके लाबह टैली स्कोप में जैसे प्लैंस की स्टार्डी करने के लिए मूझ मून का अब्सब करने के लिए अवगश kissed दिया है भारत दिए certified डिंट है जैसे सरफ crack आप यहां से अब यह टेखते हैं यह को'reण बेख्ट कर पर कोई अ-ध्र सबाट आप ऊसके जरक कों यहां सब वहारइस या उसके कारण्ड यह है कि तो टेली स्कोप्वस कॉप से देखने पर हमारे पास लाइट रे जो आती है वह एक्च्वल में लाइट इंसिडेंट करके जैसे मानंके जो लो वहाँपर कोई जैसे आइड्रोदन गैस है यहा माननके जो लो वहाँपर सलफर कम्पाउंड बिल रहा है ठीक तो हैं नहीं हम यहां पर बैट करके पदा नहीं पढ़़ भाया कि उसकी सर्फिस में कौन कौन से element है क्या क्या है उनके बारे में मैं पता नहीं पढ़ सकता द्यान रखना इस बात को आगे बढ़ जाते हूं इसमें convex lens का use होता है चलिए इसके बाद आगे देखेंगे कि concave lens की बात करें किसकी बात करें concave lens की बात करें तो concave lens का use कम ही जो है टेलिस्कोप में होता है यह वो टेलिस्कोप नहीं है जायत से लेकिन आप यहां पर लेखें concave lens का use जैसे की गैलिलियन टेलिस्कोप में यूज होता है concave lens इसके अलावा जैसे अगर आपको दूर की दरस्टी आपकी कम है यानि कि आपको दूर का कम दिखाई पड़ रहा है तो ऐसे केस में आपको concave lens का use करते हैं हम इसको बोलता है short sightedness मतलब short का तो आपको दिखाई पड़ रहा है लेकिन आपको दूर का दिखाई नहीं पड़ रहा तो far vision जब आपका weak होता है तो आप correction के लिए concave lens का use करते हैं ना जिसको आप जो है hypermetropia कहेंगे तो concave lens का आप use वहाँ पर करेंगे तो गलत तो नहीं बोला मैंने आज़ा दिखें Convex lens के ray diagram किस तरीके से बना है दोनों lenses के ray diagram किस तरीके से बना जाते हैं यह आप देख लें जरा तो ray diagram बनाने के लिए बस आप एक बात याद रखेंगे किसी भी lens में ray diagram बनाना है तो आपको सबसे पहला काम यह ज्यान रखना है कि इसमें जैसे यह आपको आप्टिकल और इसमें दो देखो यह हमारे पास lens में दो surface है तो पहली surface का center कुछ यहाँ पे होगा तेक और दूसरी surface का center कुछ यहाँ पे होगा तेक तो center जहाँ पे होता है उसको radius of curvature यहाँ होता है तो फोकस का डबल क्या होगा यह f है तो radius of curvature को हम और क्या बोल सकते हैं 2f बोल सकते हैं इसको हम क्या बोल सकते हैं ठीक है अच्छा यह देखो यह क्या है यह क्या है बाई साब यह मान के चलो यह एक surface है और यह दूसरी surface है तो आपको यहाँ पर f1, f2, f1, f2 भी मिल सकता है ठीक है ध्यान दो जरब जैसे आप इस इस वाली surface को उने ने first surface मानते हो यहाँ पर f1, f2, f1 दे दिया यहाँ पर f2, f2, f2 दे दिया तो उसमें आप परेशान मत होना है आप simple ff करके भी दिखा सकते है ठीक है ना चलो मैं आपको बताता हूं यहाँ पर कहां गए हमारे diagram देखिए तरह देखो तो पहला काम क्या ह पहला काम हमारे पास यहाँ पर के लेट समने लिख दिया कि यह f1 है और यह f2 है ठीक अच्छा सॉरी सॉरी यह f1 है और यह f1 का double 2f1 है यहाँ पर यह f2 मान लो और f2 का double 2f2 मान लो confusion ना हो सिंपल इसलिए इस साइड को हमने f1 और f2 बना दिया बस अब इसमें का होता है ज और यह focus पर का मीट करेंगी focus पर फोकस पर इमेज बन जाएगी convex lens रियल एंड इंवर्टिड इमेज बनाता है सिर्फ एक केस में जब object focus के अंदर होता है तो यह virtual and erect image बनाता है ठीक है चलो तो हम क्या करते हैं कि एक बार इसको और copy paste कर लेते हैं हुआ देख सेवशाधर अभी का है मानगे चलो कि object जो है हमारा अभी हमारा object कहा है और थे सर हमारा objective रखा है let's say कहीं पर भी Pooptiqan Center तो और जहां पर इमेज जहां पर टकरा जाएंगी प्रपर तरही की से परिमेज का फॉर्मेशन हो की जहां पर इमेज का प्रीशह के थे जहां पर चाहर सोग़ा हुआ जहां भी करा जाए अंदर तकरा जाए अंदर होगा यह साइड़ में से करहा तो मिलेगा डूसरी है यह पर देख्ट यह जो जो आपको बता रहा हूं भी जैसे कि object रखा है 2F1 पे तो आप देखो सीधी light रहे गई focus से पास कराई यहां से optical center से exact और image का formation यहां पे हो गया तो आप यहां पे समझेए जब object जब object कहां पर है 2F पे है तो image भी कहां पर बनेगी image भी कहां बनेगी at 2F पर ही image बनेगी focus double focus पर ही image बनेगी और यह image कैसी बनेगी same size की बनेगी same size की हमेशा याद रखिए हमेशा याद रखिए कि image कैसी बनेगी same size की जब object 2F पे तो image भी 2F पर ही बनेगी अच्छा इसमें दो important cases होते हैं दो बहुत important case होते हैं एक होता है आपका image at infinity और एक होता है virtual and erect image का तो मानके चलिए कि हमारे पास यह convex lens है ठीक है यह हमारे 2F2 कहलाया ठीक और यहाँ पर देखो यह इतनी lens पर ही मैं ले लेता हूँ छोड़ा सा अंदाजे से यह भी क्या है अपने पास यह F2 हो गया और इसका double हो गया 2F2 अब मानके चलो object रखा है आपका focus पे का रखा है focus पे object रखा है यह object रखा है ठीक तो एक light ray सीधे जाएगी सीधे जाकर के इसके focus से पास होगी और एक light ray कहां से पास होगी यह optical center से तो हमने optical center से light पास कराई क्या यह दूनों light ray कहीं जाकर के meet करेंगी आंसर है यह दूनों light कैसे जा रही है यह दूनों light जा रही है एक दूसरे के parallel कैसे जा रही है parallel तो parallel light ray कभी meet करती है कि कोई parallel meet करत करते हैं तो ना यह पीछे रीटरेस करेंगे तो इसका बतलब यह लाइट कहीं भी और यहां पर हमारे पास मान के चलते हैं कि यह focus है क्या है focus और यह हमारे पास हो गया एक object टिक यह actual object है जो मैंने तीन बार कह दिया टिक है और यह आपके पास optical center हो गया और यह यहां पर focus हो गया पहली light रिका करेगी focus से pass करानी है टिक है sorry अभी हमें object कहा रख देना है focus के अं जानी optical center से तो हम यह देख रहें कि दोनों light क्या कर रहे हैं दोनों light रहे हैं तो फैल रही है तो उसका मतलब है कि image का formation यहां पर तो होगा नहीं को यहां पर तो light रही है मिलेंगी नहीं तो में नहीं दोनों light ray को पीछे की साइड ऐसे retrace कराएंगे और जहां पे भी दोनों light ray let's say meet कर जाएंगे let's say यहां यह meet कर गएं तो यहां पर क्या होगा अच्छा एक काम करते हैं थोड़ा सा स्कॉर नीचे ले जाते हैं ठीक है तो जहां भी यह lighter meet कर जाएंगी वहीं पर image का formation होगा भाई साब यह देखो यहां पर light meet कर गएंगे तो यहीं पर image बनेगी और इस बार देखो ज़रा यहीं जो है आपके microscope का concept है इस बार यह देखो जब object का रखा है focus के अंदर तो image कैसी बन रही है highly magnified बहुत बड़ी और सीधी image virtual erect and highly magnified image का formation होता है जब object का रखा हो focus पे रखा हो तो आप ध्यान सुनो अब यह बात जब मैं आपको optical instrument पढ़ाऊंगा तो आपको चीक चीक के बताऊंगा हाँ इसी चीज़ को अभी सुनो अभी फिर से बताता हूँ यह बात आप याद रखो पूरे optical instrument में पूरे optical instrument में बस आप एक बात याद रखिए object focus के अंदर object focus के object focus के अंदर ठीक है वाइरस भी दिखेगा वाइरस भी दिखेगा जैसे बंदर ठीक है याद रखना object focus के अंदर वाइरस भी दिखेगा जैसे बंदर इसका मतलब यह हुआ अबजेक्ट अगर हम focus के अंदर रख दें object focus के अंदर रख दें यह optical center यह focus तो भाई सब वाइरस भी इतना बड़ा दिखेगा जैसे की जैसे की बंदर हो ठीक है मतलब बहुत बड़ी image का formation होगा बहुत बड़ी बहुत बड़ी highly magnified image का formation होगा ठीक है तो यह optical center का मतलब यह optical instrument का एक बहुत ज्यादा ही strong concept हो गया कि object कहा है औबजेक्ट अबजेक्ट बिट्वीन optical center and focus image will be highly magnified image will be highly magnified comma virtual and erect यह बात आप याद रखें highly magnified comma virtual and erect बता हुजरा मतलब आपको यह बात बहुत अच्छे ध्यान रखनी है कि object focus के अंदर तो वायरस भी दिखेगा जैसे बंदर ठीक है अच्छे इसके बाद infinity वाला case आप समझते ही है object कहा है object at infinity object at infinity sorry object at focus जब object focus पे होता है तो image कहां बनती है यह दोनों cases most important image at infinity ठीक है और कैसी image है यह image बनेगी रियल कॉमा रियल इमेज हमेशा कैसी हो दिए inverted ठीक है and magnified highly magnified image बनेगी highly इस बार भी बड़ी image बनेगी ठीक है यह बात आप याद रखेंगे टेक इसके बाद आप यह देखिए यहां पर आपको द्यान देना है कि lens को लेकर के अच्छा concave lens का ray diagram अगर हम बनाना है तो concave lens में बहुत छोटी सी बात आप याद रखें कि जैसे यह मेरे पास एक concave lens है और यह concave lens है तो यहां पर सबसे पहले क्या होगा यह light ray जाएंगी अब यह concave lens light को फैला देता है तो यह light कुछ इस तरीके से फैल जाएंगी यानि कि divers हो जाएंगी और इसके बाद आप यह देखो अब obvious सी बात है light यहां मीट नहीं करेंगी तो हम इस light ray को पीछे की साइड कीचेंगे अब यह जहां भी मीट हो जाएंगी वहीं पर जो है अपना focus हो जाएगा और वहीं पर image का formation होगा बताओ जरा clear है तो बताओ virtual case के concave lens के सभी cases में all cases all cases image कैसी है virtual है erect है टिक है और diminished है virtual erect और diminished image का formation यहां पर हो रहा है टिक है अच्छा अगर object यहां रखा है मान के चलो object कहीं भी रख दो किसी भी आलात में object रखा हो object कहीं भी रखा हो जैसे की object रखा है मान के चलो और दूसरी लाइट्रे को पास कराएंगे ऑ्प्टिकल सेंटर से तो बहुत इमेज का कहा होगा यहाँ पे तो लाइट मिलेंगी नहीं तो इमेज का फॉर्मेशन होगा कुछ इसको पीछे की साइट रेट्रेस करो जहां भी clear है तनी बात आप इसको धान रखेंगे यह concave lens, convex lens दोनों के important concept हुए तेक अच्छा अभी यहाँ पर थोड़े से formula की बात कर लेते हैं जैसे हमने object distance और image distance के बारे मैं आपको बताया था तेक मैं उमिद करूँगा मैं थोड़ी सी expectation तो आपसे रख सकता हूँ कि आपने जो mirror formula है वो देखा होगा मैंने आपको mirror formula पढ़ाया था अगर आपने mirror formula को देखा है तो आपको अभी किसी परकार की टेंच लेने वाली बात नहीं है तो mirror formula को थोड़ा सा मैं आपको बताता हू तो अभी मैं आपको बताऊँगा कि किस तरीके से आप lens formula को derive कर सकते हैं lens maker formula और lens formula दोनों अलग-अलग है lens formula हमें object distance, image distance और focal length of lens के बीच में relation देता है मतलब u, v और f के बीच में जैसे आपने mirror formula derive करा था एकदम वैसे ही simple सा है बस आपको ray diagram बनाना आना चाहिए तो ray diagram हमने आपको सिखा दिया किस तरीके से बनाते हैं लेकिन इसमें हमने कैसा ray diagram यूज करा है यह भी आपको बता देता हूँ यह हमारे पास एक lens है यह focal length है यह 2F distance है यहां भी focal length है यह 2F distance है यहां पर हमने एक object ट्रक दिया यह सीधी light ray गई और यह focus से पास हो गई और डूसरी light ray यहीं optical center से पास हो गई तो image का formation कहीं यहां पर हो जाएगा हाँ जैसी हम जो है light ray पास कराएंगे जहां से exact जो है सीधी सीधी line होगी तो image भी एक दम जहां पर बननी चाहिए वहां पर बनेगी ठीक है इस तरीके से यहां पर हमारे पास यह object है a b और यह image है a dash b dash ठीक है यहां पर यह जो है यह image distance जो की right में है तो हमने इसको positive मानेंग और यह प्लस v आईगी और यहां पर है यह object distance जो की आईगी minus u और देखो यह distance optical center से लेकर के focal length की distance को हम f कहते हैं तो यह right में है यहां कहूं incident ray की direction में तो यह positive से हम जो है दिखाएंगे ठीक है चले बस इतनी सी बात आपको यहां पर ध्यान रखनी है तो सबसे पहला काम हमा आरे पास यह होता है कि आपको बताएं यहां पर light ray कैसे जा रही तो देखो image का formation तो मैंने आपको बता दिया है यह एक light ray गई focus से पास होई दूसरी light ray यहां पर optical center से पास होई अब आपको यहां पर देखना है दो-दो करके triangle में work करेंगे तो सबसे पहला triangle यह देखो आपक पहले जिन दो triangle में work करेंगे वो similar triangle होना चाहिए तो हम check करते हैं कि triangle abo and a-b-o क्या यह similar triangle है तो हमने क्या करा किया आप चेक किया triangle abo and a-b-o में क्या जो है similarity है तो हमने देखा कि जो b पर जो angle बन रहा है 90 degree और b-डश पे भी angle बन रहा है 90 degree तो आप यहां पर देखिए angle abo and a-b-o is equal to कितना है 90 degree अच्छा यहां पर ओपर angle देखो जितना angle ओपर होगा opposite angle होतना ही यहां पर भी ओपर होगा तो आप यह देखें कि दोनों में angle a-o-b और a-o-b- यह दोनों vertically opposite angle है यह दोनों भी same है तो यहां पर कोई भी दो properties same है इसलिए हमने कह दिया कि जो angle abo है और a-b-o है यह similar triangle है तो अब हम इन दोनों similar triangle को compare करेंगे तो comparison में आपकुछ भी नहीं करना एक बार मतलब जैसे object वाले triangle को आप ले लिया देन image वाले triangle को ले लिया ठीक है तो दोनों का perpendicular upon perpendicular करना है ठीक है दोनों का base upon base करना है बस ऐसे compare करना है तो देखो इसका perpendicular ठीक है इस इसका perpendicular upon इसका perpendicular ठीक है तो देखो तो यह देखो एबी अपॉन एडाश बीडाश बीडाश अब बड़े वाले का आप यह देख रहा है इसका जो है base bo upon इसका base b-o ठीक है देखो b-o ता clear ना तो यह बन गई आपकी first equation इसी तरीके से हम यहाँ पर यह भी कह सकते हैं कि यह जो हमारा अगला जो ट्राइंगल होगा यह भी similar ट्राइंगल होगा लेकिन हमें इसमें देखो अब हम इन दोनों ट्राइंगल में तो work कर चुके हैं अब हम यहा 평al draw करते हैं तो हमें यहां पर एक और जो है ट्राइंगल का पेर दिखाई पड़ता है सर कौन सा देखो यह वाला इंतम ार इंदा पर एक औधार नाम हो गया I'm Transformgald का नाम हो जाएगा MOF तो इन ट्राइंगल MOF और अगला ट्राइंगल देखो ज़रा जो इससे connected है देखो ज़रा ये वला ट्राइंगल तो A-B-F टीक तो इस ट्राइंगल में हम वर्क करेंगे दोनों ट्राइंगल इसी तरही के से ये दोनों ट्राइंगल similar triangle है हम बार-बार प्रूफ करके दिखाना हम similarly करके लिख सकते हैं अब देखो फिर से जैसे की ऊपर A-B है ना ऊपर A-B है और अपन में A-B- है तो देखो इसी तरही के से हम काम करेंगे जैसे देखो इसका perpendicular upon इसका perpendicular इसका perpendicular क्या है MO ये दोनों similar triangle हो compare कर रहे है इसका perpendicular MO upon इसका perpendicular A-B- तो MO upon A-B- ठीक है इसका base क्या है OF क्या है OF तो OF upon इसका base क्या है B- से लेकर के F तो B-F ठीक है या आप F-B- लिख दो एक ही बात है ठीक ना अब हमने क्या देखा कि जो MO है ये तो AB की ठीक बराबर है MO AB के ठीक बराबर है तो हमने यहाँ पर MO की जगए क्या लिख दिया AB लिख दिया जैसे MO की जगए AB लिखा तो first equation का LHS और second equation का LHS ये दोनों एकदम बराबर हो गए तो हमने इन दोनों की values को आमने सामने रख दिया जिसको हम कहा रहे है compare करना तो देखे जरा ये क्या है BO इसकी value जो इसके सामने क्या लिखा है BO upon B-O BO upon B-O और इसके सामने क्या लिखा है देखो जरा OF upon B-F तो हमने ये लिख दिया इसके बाद हमें कुछ भी नहीं करना इसके बाद हमें distances की comparison करनी है देखो यहां से अगर हम O से लेकर के B-Tक की O से लेकर के F तक की बात करेंगे O से लेकर के B तक की तो ये distance क्या है object distance minus U यहां पर image बन रही है ये distance क्या है image distance और ये plus V कहलाईगी या simple मैं इसको V लिख देता हूँ O से लेकर F तक क्या है देखो जरा ये distance एक F टेक बात समझ में आ रही है देखे जरा तो अगर मैं B-O की बात करता हूँ B-O की बात करता हूँ तो इसके जगर क्या लिख दूँगा minus U अप उन मैं B-O B-O से लेकर के O तक की बात करता हूँ तो इसके जगर लिख दूँगा V clear now इसके बाद O F O से लेकर के F तक focal length होती है तो इसके जगर लिख दिया हमने F इसके बाद बचा है B-F क्या बचा है B-F B-F का मतलब है B-F का मतलब है देखो B-S से लेकर के F ये distance है ये B-F तो देखो actual में total कितनी है total देखो total ये total यहां से लेकर अगर ये वाली distance घटा दूँगा तो ये बचे का ना बात समझबा रही है total में total जो कि V है अगर V में से ये घटा दूँगा जो कि F है V में से अगर F घटा दूँगा F घटा दूँगा ये छुपा लिया तो क्या बचेगा B-F क्या बचेगा B-F ये बचेगा ना ठीक है तो बस ये चीज़ आप समझगे कि यहाँ पर मैंने क्या करा कि अगर मुझे V-F चाहिए V-F चाहिए तो मैंने कर दिया V-F बस इतनी सी बात करने के बाद अब हमें कुछ भी नहीं करना अब हमें यहाँ पर cross multiply करना है cross multiply करना है cross multiply करने के बाद यह equation बन रही है अब इस वाली equation में इस पूरे में U-V-F का divide कर देना है U-V-F का divide कर देना है तो हम यह देख रहे हैं कि यहाँ पर U और V कटे तो यहाँ पर बचा 1 upon minus का F ठीक है यहाँ पर U और F कट गए तो यहाँ पर बचा 1 upon V यहाँ पर देखो V और F कट गए तो यहाँ पर बचा 1 upon U इस तरीके से हमारे पास जो final formula आ गया यह आ गया 1 upon V minus 1 upon U is equal to 1 upon F transfer करने के बाद तो हम यहाँ पर कह सकते हैं इमें जो है mirror formula में 1 upon F is equal to 1 upon V plus 1 upon U हुआ करता था लेकिन lens formula में 1 upon V minus 1 upon U है तो यह actual में क्या है 1 upon image distance minus 1 upon object distance बता हुज़ाँ यह clear है आपको आप इसका screenshot ले सकते हैं देने हम आगे बढ़ जाएंगे इसके new miracles कर लेते हैं ठीक है आगे बढ़ जाते हैं चलिए देखो एक question है सबसे पहले इस question में क्या दिया हुआ है जरा ध्यान से देखता है आपको एक graph दिया हुआ है क्या दिया हुआ है graph तो आप इस graph में देखें एक lens form एक real image एक lens क्या करता है एक real image बनाता है तो बताओ ज़रा कौन सा lens होगा तो कौन सा lens होगा convex lens होगा real image बन रही है तो same side तो नहीं बन रही होगी opposite side तो बन रही होगी image distance view plus में होगी ठीक है देखो convex lens real image कब बनाता है मानके चलो यह इसने real image बनाई यहाँ पे कुछ यह बनी real image तो आप ज़रा देखो कि यहाँ पर ऐसे case में जो v image distance होगी वो भी positive लोग है ठीक है और जो focal length है इसका focus right side ही होता है तो वो भी positive लोग है ठीक तो यहाँ से सिर्फ एक line से हमें यह बात पता पड़ती है the distance from object to lens is u centimeter object की distance बता रहा है u centimeter image की distance बता रहा है d centimeter the given graph shows the variation of v with u given graph में यह बता रहा है किस तरीके से u के साथ साथ v की velocity बदलती है मतलब अगर आप object की कहीं और रखते हैं तो किस तरह से image की value वहाँ पर image distance की value बदलती है तो पहली चीज़ what is the nature of lens तो इसका पहले वाले का answer क्या हो जाएगा nature of lens कैसा है lens is convex or converging convex lens को हम कैसा बोलता है converging lens तो इसका answer क्या हो जाएगा convex lens और converging lens convex lens और कैसा converging lens ठीक है चलिए दूसरा क्या है using the graph find the focal length of this lens ठीक है देखो क्या कह रहा है using the graph find focal length of this lens आपको इस graph को use करके इस lens की focal length निकालनी है ठीक है वाई साब तो अगर यह convex lens है ठीक तो हम यहाँ पे लिखेंगे for convex lens convex lens यह convex lens है तो आप यह देखो यह distance u बता रहा है और इस side बता रहा है v ठीक तो देखो इस point की बात कर रहा है ठीक है इस point की तो इस point पे जब u की value 20 थी देखो object है तो object तो बई left side में हम रख रहा है तो object की value ने minus 20 cm माल ली v की value कितनी हो गई तो v की value हो गई देखो ज़रा अब convex lens है तो obvious से बात है image जो है real inverted वाले case में जो है right में ही बनने वाली है तो हमने इसको plus 20 cm माल ली है ठीक है अब आपको focal length निकालनी है तो बहुत simple सा काम आपको यहाँ पर कर देना है बस simple जो formula जो होता है हमारा बस formula को लगाओ और focal length की value निकाल दो one upon v minus one upon u ठीक है यह ऐसा है तो आपके पास one upon f is equal to यहाँ पर यह simple सा one upon 20 plus one upon 20 हो जाएगा तो f की value LCM लेने के बाद 2 by 20 बचेगी sorry one upon f की value ठीक है तो f की value हो जाएगी यह simple one upon f की value हो जाएगी 1 by 10 तो यहाँ पर f is equal to हो जाएगा plus 10 cm मतलब जो focal length है वो कैसी आई plus 10 cm मतलब इस question से हमने simple formula based question भी करा और अगर graph के form में दे दिये जाए तो भी आप इस तरीके से कर सकते हैं clear है आगे बढ़ जाते हैं टेक देखे आप इसका screenshot ले सकते हैं एक एक आप question और दिया जा सकता है इसमें इसमें magnification वगरा पूछ ली जाती है तो देखो इसमें question दिया है इन इडल 45 cm from a lens from an image on screen on screen करा देखो यह बताओ जरा screen पर कौनसी image बनती है इस तरह के साब question पर चानना होता है screen पर कौनसी image बनती है answer is real and inverted image यही बढ़ा है ना हमने screen पर real and inverted image बनती है इसका मतलब यह कौनसा lens होगा convex lens होगा hundred percent concave lens तो virtual and erect image बनाता है ना ठीक है placed 90 cm on the other side of lens मतलब यह कह रहा है कि यह lens है ठीक है इस lens से 45 cm की दूरी पर object रखा है ठीक है minus 45 मैं इसको consider कर लेता हूं 45 cm की दूरी पर एक object रखा है ठीक है और 90 cm पर बनती है image जो की plus 90 होगी ठीक है ध्यान दो सरा identify the type of lens तो type of lens क्या हो जाएगा type of lens यहां पर हो जाएगा convex because image is formed on screen so real and inverted ठीक है यह तो एक बाकि आप जो है magnification focal length निकाल के भी सहरा कम बन जाएगा ठीक determine the focal length what is the size of image if size of needle is 5 cm देखो सबसे पहला कहां में करना है कि focal length निकाल लेनी है तो one upon f is equal to one upon v minus one upon u u की value minus 45 है one upon this is equal to one upon 90 plus का one upon 45 one upon f is equal to plus 3 by 90 तो f की value जो हो जाएगी this is plus का 30 cm 1 upon f की 1 by 30 f के लिए पलट देंगे तो plus का 30 cm तो plus plus sign देखकर भी आप यहां पर समय सकते हैं कि जो इसकी focal length जो आ रही है वह positive है और positive focal length convex lens की होती है इसलिए यहां पर यह लगा दिया क्लियर है बात समझ में आई ठीक ना हो तो यहां पर clear हो गया होगा positive जो focal length किस की होगी convex lens की यह convex mirror की ठीक है देखो यहां पर देखेंगे जरा what is the size of image अब हमें निकालना है size of image मतलब height of image हमें निकालना है यदि object यानि की needle की जो height है यह five centimeter दी गई है तो देखो magnification का formula जो होता है यह होता है h i height of image upon height of object अच्छा lens में mirror में तो magnification की जगे minus v upon u रखते थे लेकिन इस बार क्या रखना है v upon u lens में magnification यह simple v upon u लेते हैं ठीक है mirror के हमने कहीं सारे question करें थे तो इसमें कोई problem नहीं होगी h i height of image हमें निकालना है और height of object कितनी दी है five centimeter और इसी बात है object ऊपर रखा होगा इस तरीके से vertically upright इसलिए हमने इसको plus five centimeter माना है ठीक है ध्यांजा देखिए अभी क्या हो रहा है यहां पर अभी यहां पर क्या है कि वी की value क्या दिख रही है वी की value हमें पता है image बन रही है plus 90 पे plus 90 पे image बन रही है यू का है यू है minus 45 पे ऐसा ही है कि नहीं यू minus 45 पे है अच्छा हाई क्या है height of image हो क्या है दिस वन तो यहां पर यह value आईगी minus cut two और यह आ जाएगी h i और upon में है five तो height of image जो आ जाएगी यह आ जाएगी minus cut ten centimeter minus का 10 centimeter ठीक है तो image कैसी बन रही है image कैसी बन रही है real inverted and enlarged image कैसी है image is negative sign क्या बता रहा है image is negative sign बता रहा है कि ultimate बन रही है real और ultimate image हमेशा को हम क्या बोलता है real inverted है और क्योंकि image का size object के size से double है तो real inverted के साथ-साथ है कैसी है enlarged image है real inverted and enlarged image ठीक है यह बात समझ में आई यहां पर ठीक तो यह आपका हो गया कि इसके दो अच्छे अच्छे questions ठीक इस पर इतने ही ऐसे ही टाप के questions पूछे जाते हैं अभी हम थोड़ा सा आगे बढ़ जाते हैं clear है जैसे ही हट जाए आप इसका screenshot लें और यहां तक मुझे बताएं कि आपको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा ठीक है और complete video मैं आपको बस इतना ही दयान रखना है कि यदि किसी चीज़ का answer पूछे तो वह आप answer बताएं ताकि मुझे भी तो पढ़ा पड़ पाएगा कि आप अच्छे यह तीन दी चाचर घंटे की वीडियो देख पा रहे हैं तो अगर आज की वीडियो की बात करें तो ray optics अकेला-केला 6 घंटे का हो र जाएंगे ठीक है आप इसका screenshot ले सकते हैं भी lens maker formula एक ऐसा formula है जिसका use lens manufacturer करते हैं कि उनको कितनी focal length का lens चाहिए उसका refractive index कितना होना चाहिए अगर इतनी power वाले lens हमें चाहिए तो दोनों जो radius हैं दोनों surface उनकी radius क्या होना चाहिए that means lens को बनाने के लिए lens को completely design करने के लिए जिस formula का use होता है उसको हम कहते हैं lens maker formula तो अब इसको अपन derive किस तरीके से करेंगे यह आप देखेंगे most important topic most important जो है questions यहां से बनते हैं numerical से लेकर के derivation और conceptual question reasoning वाले यह आप यह समझ के चलिए इस topic से 100% आने के chance रहते हैं हमेशा ठीक है तो अपन इसको बढ़िया समझेंगे कैसे ray diagram बनाना है सारी बाते आपको बढ़िया से समझाई जाएगी ठीक है तो consider करते हैं हमारे पास यहां पर एक lens है ठीक और यह हमने माल लिया कि हमारे पास एक convex lens है और इसके साथ साथ हमारे पास यह पर यह principal access है यह principal access है जैसे आप जानते है कि mirror में हमारे पास एक पोल होता है वैसे ही lens में हमारे पास optical center होता है क्या होता है optical center ठीक है अच्छा एक चीज़ा आप याद रखेंगे कि जब भी हम lens maker formula या lens related कोई भी जो है question करते हैं तो हमेशा याद रखिए कि इस chapter में हमारा पहले से एक assumption चलता है और assumption यह होता है कि यह जो lens हम यूज कर रहे हैं यह thin lens है बट यहाँ पर diagram साफ साफ बने इसलिए हमने थोड़ा सा बड़ा सा lens यहाँ पर बनाया है और आपको भी copy में ऐसे ही बनाना है तीक तो यहाँ पर मैं लिख देता हूं कि हमेशा assumption जो होगा assumption जो होगा हम मतलब क्या assume करके चलेंगे हम यह assume करेंगे कि lens is very thin lens is very thin lens जो एक ऐसा है यह बहुत thin है ठीक है so distance from both surfaces distance from both surfaces and center of lens is center of lens is same हमेशा यह दर कि क्या कहा गया assumption क्या है कि बही lens इतना thin है कि चाहे आप distance measure करना है तो optical center से करो या किसी भी surface से आपकी जो distances है यह same रहने वाली है ठीक है तो यह lens कोई भी lens image का formation किस तरीके से करता है यह आप समझे कोई भी lens image का formation कैसे करता है इसको हम समझते है तो थोड़ा से इसको नीचे लेकर करके आते हैं मानके चलते हैं कि यहाँ पर हमारे पास एक object है क्या है यहाँ पर हमारे पास एक object है और यह object रखा है ओ बता कोई problem यह object है ओ इसके बाद क्या है हमारे पास यहाँ पर एक light ray जा रही है कुछ इस प्रकार स से यह Light रे गई इस Light को आपने क्या बोलवा سबसा आपको लगए लेकिन एको सब कुछ clear करके एकदम short में बता दूंगा tension मत लेना तो अभी मैं आपको बताता हूं कि lens light को कैसे जो है bend करता है तो सबसे पहला काम क्या है यह incident ray गई यह incident ray इस direction में गई हमने arrow लगा दिया उसके बाद जैसे यह ray इस surface पे पड़ेगी तो यहां पर देखो जहां पर light ray incident करती है वहां पर हम एक normal या perpendicular ड्रॉ करते हैं तो यहां पर भी हमने एक normal यानिक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करी है तो यह perpendicular जो है यहां पर पहुंचा है तो यह वाली जो surface की हम बात कर रहे हैं यह वाली surface इसका मूँ इस side है न तो अगर हम इसका circle बनाएंगे तो इसका center भी तो इसी side होगा तो यह वाली surface का center of curvature इस side होगा ठीक है याद रखिए और वैसे भी जो normal हमने draw करा है यह normal हमने किस पर ड्रॉ करा है यह पहली surface पर पहली surface का जो है परपेंड जो है center of curvature कहला है ठीक है अब यह देखो यह कौन सा मीडियम है सर यह मीडियम है रेर कौन सा मीडियम है यह तो रेर मीडियम है अब glass कौन सा मीडियम है glass ग्लास तो सर डेंसर मीडियम है कैसा है डेंसर मीडियम तो आप यह बताओ कि light जब रेर से डेंसर मीडियम में जाएगी तो normal से दूर भागे की पास में आईगी आंसरे पास में आईगी तो आप ये लाइट जा रही थी ऐसे जा रही थी लेकिन अब इस light का क्या होगा ये light bend हो जाएगी कहा पे normal के पास first surface पे normal तो first surface के side यह बैंड हो जाएगी बैंड हो के नीचा जाएगी और यह light को जिस तरीके से यह हो गई यह से बैंड हो गई ठीक है तो आप यह देखो कि light को bend करा दिया first surface ने इस direction में तो ज़रा सोचे कि अगर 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 यह glass ना होता मतलब अगर यह दूसरी वाली surface ना होती दूसरी वाली surface अगर ना होती तो भई इसके current से जो image का formation होता यह light सीधी चली जाती यह light सीधी चली जाती और कहीं यहाँ पर जा करके image का formation होता मैंने का image का formation होता लेकिन हुआ नहीं तो आपको यहां पर एची समझनी है कि image का formation होता लेकिन हो तो नहीं बाया क्यों यह तो अगर सिर्फ अगर सिर्फ एक ही surface होती तो image का formation यहां होता लेकिन यहां पर क्या है यहां पर एक और surface है यह वाली surface यह वाली surface इमेज को यहां नहीं बनने देगी लाइट को और बेंड करा देगी फुला सर क्यों बेंड करा देगी तो देख लो आपको सब समझ में आ जाएगा देखो द्यान से देखना कि लाइट जब यहां पर स्ट्राइक करी तो यहां पर हम एक नॉर्मल ड्रॉ करेंगे अब इसका सर्फेस उपर की साइड है तो नॉर्मल भी कुछ इस प्रकार से जाएगा देखो इस साइड तो यह नॉर्मल क्या बना इसको मुने नाम दिया सीटू सब अटा देंगे टेंचन मतले सब अटा देंगे ठीक है लेकिन आप यहां पर एक बार देख लें जरा द्यान से समझो कि यह दूसरी वाली सर्फेस का नॉर्मल हो गया तो दूसरी वाली सर्फेस का नॉर्मल तो जब दूसरी वाली सर्फेस से लाइट जो है यह बाहर निकलेगी कुछ इस प्रकार से तो बताओ यह अब डेंसर से रेरर मीडियम में जा रही है तो अब लाइट का करेगी रेरर मेडियम में नॉर्मल से दूर भागती है है फस्ट वाली lens के फस्ट वाली surface कारण जो image बनती वो image बनती यहाँ पर लेकिन वो image बनी नहीं क्योंकि second वाली surface ने उसकी image को बना दिया यहाँ पर मतलब इसको shift करा दिया clear है बात समझ मैं तो final image का formation कहां हुआ आई डैश पे के आई पे answer है आई पर तो इस प्रकार से जो lens होता है वो image को बनाता है यानि कि raise को bend कराता है लेकिन आपको अपने diagram में इतना सारा कचड़ा नहीं करना है क्योंकि आप simple simple बनाएंगे तो आपको बन जाएगा ठीक है और आ इसको एक बार अटाऊंगा और आपको सिर्फ काम की बात यहां पर मतलब जो आपको draw करना है वो आपको बताऊंगा ठीक है तो हम यहां पर एक बार के लिए इसको हटा लेते हैं ठीक देखे फिर से मैंने कहा किया आप ध्यान से समझ लेना अब आपको सारी चीख ले तो य चैक है यह मेरे पास principal access हो गई हां और यह मेरे पास क्या है optical center ठीक है यहां पर मेरे पास optical center है यह मेरे पास यहां पर मैं रख देता हूं एक object तो यह मेरे पास एक object हो गया यह object से light गई कुछ यहां पर अब आप जानते हैं कि यह वाली surface light को कुछ ऐसे bend करा थी और इसकी current से जो image का formation होता वो करीब यहाँ पर होता हमने का यहाँ पर होता लेकिन हुआ नहीं तो यह कहलाएगा I dash लेकिन second वाली surface ने क्योंकि इसको finally यहाँ भेज दिया मतलब second वाली surface ने इसको और bend कराया तो फिर यहाँ पर final हमारी image बनेगी clear है आप देखो यह point हमारा O यह I है और यह I dash है यह क्या है यह हमारे पास final image है क्या है final image ठीक है बात समझना अच्छा यहाँ पर distance की बात करेंगी तो एकदम साफ साफ आपका भी confuse ना हो एकदम साफ साफ बात करूँगा distance के बारे में क्या आप यह समझिए कि distance में sign convention का use यहाँ पर नहीं करना अगर आपको लग रहा है कि सर जैसे मान के चलो यह distance मान के चलो यह left side है ठीक और आपका उस लेफ्ट side जो है इसको object distance है object रखा है तो हम इसको यू लेंगे बिल्कुल ठीक है और आपका उस अरब यह left है या incident ray के opposite direction तो हम यहाँ पर negative sign लेंगे यह गलत है आप इसको यहाँ पर use नहीं करेंगे क्यों books में साफ साफ mention होता है बिल्कुल clear cut तरीके से लिखा होता है अगर आप ढंक से पढ़ेंगे किताब को तो आपको मिल जाएगा हमें double reapply नहीं करना है reflection formula बस इतनी से बात आप सॉरी हमें sign convention को reapply double दो दो बार apply नहीं करना है क्योंकि हम already उस formula में derive कर चुके है ठीक है देखिए जरा मतलब use कर चुके है sign convention ठीक है इसलिए आपको यहाँ पर sign convention का use नहीं करना तो यहाँ पर distance हो गई यू ठीक यह distance हो गई finally आपके पास वी और यह distance हो गई आपके पास बी डाश sign convention वाली बात को आप याद रखेंगे ठीक है अच्छा यह जो optical center आप इसको o डश भी नाम दे सकते हैं clear तो चाहे distance surface से चाहे optical center से एक ही बात है यह आपके पास incident light ray है ठीक है अच्छा इस light ray को हम dotted line से भी दिखा देते हैं क्योंकि finally अब यहाँ पे image बन नहीं रही है बन ती ठीक है अच्छा एक चीज़ याद रखिए एक चीज़ याद रखो यहाँ पर आपको एक और जरूरी बात बताने वाला हूँ कि देखो जब हम first surface की बात करेंगे किसकी बात करेंगे जब हम बात करेंगे first surface की तो ज़रा सोचो कि अगर सिर्फ एक ही surface थी तो पहली वाली surface के लिए object कौन था answer है o और पहली वाली surface ने image कहा बनाई थी distance क्या होने वाली पहली वाली surface के लिए तो i dash ही image है तो पहली वाली surface के लिए image distance होगी वह होगी v dash ठीक है अब बात करेंगे दूसरी वाली surface के लिए तो याद रखो दूसरी वाली surface के लिए object कौन है तो याद रखिए कि दूसरी वाली surface के लिए object O नहीं है दूसरी वाली surface के लिए object है I dash मैं आपको एकदम आसा नहीं समझाता हूँ जैसे मान के चलो कि भई यहां पर मेरे सामने एक ball है यहां मेरे सामने एक mirror रखा है यह मेरे पास एक mirror है और यहां पर मेरे पास एक दूसरा mirror है ठेक अब सोचो यह तो polish surface है पीछे अब सोचो के अगर इस mirror में final ball की image बन जाए तो बताओ मुझे ज़रा के इस mirror के लिए object कौन था यह ball बिलकुल नहीं बॉल नहीं थी यह देखो यह object O है यह पहला वाला mirror के लिए तो यह object O object है लेकिन दूसरे वाले mirror के लिए दूसरे वाले mirror को तो यह दिखाई नहीं पढ़ रही है दूसरे वाले mirror की light rays पे आके नहीं टकरा रही है लेकिन दूसरे वाले mirror के लिए इस ball की रहा के नहीं टकरा रही है लेकिन क्या हो रहा है कि इसकी image यहाँ पे बनी i dash ठीक है तो ये वाला mirror इस वाले mirror की image को बनाएगा तो actual में actual में second वाले mirror के लिए i dash ही ये वाले mirror में बनने वाली image ही actual object की तरह act करेगी ठीक है ये बात आप याद रखना तो जब हम बात करेंगे ना second surface के लिए second surface के बताओ मुझे object कौन होगा i dash second surface के लिए object कौन होगा i dash ठीक है मतलब object distance क्या होगी v dash और second surface के लिए final image का बन रही है i पर मतलब second surface के लिए image distance होगी v आप ये बात याद रखेंगे actual में क्या है कि पहली surface की image बनी यहाँ पर और दूसरी surface ने इसी object को देख करके इसकी image बना दी यहाँ पर clear है बात इतनी चलो तो अब हम आ जाते हैं इसके derivation पर एकदम सस्ता सा और simple सा derivation है यहाँ पर आपको एक बात याद रखनी है बस कि formula भाई साव यही चलने वाला है क्या है sir formula formula simple इतना सा है कि जब भी light rarer to denser medium जाए कहां से rarer to denser medium तो formula लगेगा mu2 upon image distance minus mu1 upon object distance mu2 upon image distance minus mu1 upon object distance यह formula लगेगा ठिक है इसके बाद जब light denser से rarer medium जाए तो formula लगेगा mu1 upon image distance मतलब यह mu1 mu2 की value जो है position को interchange कर देंगे याद रखिए UV करके याद ना करें image distance object distance करके याद करें कभी दिक्कत नहीं होगी चलिए थोड़ा सा आ जाते हैं lens maker formula के derivation की और ठीक है ना द्यान समझना द्यान समझना देखो क्या दिया हुआ है यहां पर देखो क्या दिया हुआ है यहां पर सबसे पहले क्या पumpy क्यों कि देखो यहां पर यहां पर rarer से denser medium में जा रही है तो आप देखो onte रायइटर से डेंसर में जा रही है तो देखिए दैंसर देखू यहां पर ऑप्टिकल सेंटर ओटास तका तगा तो अभी क्या हो रहा है कि के पर्स सर्फेस के लिए वो इमेज है नो पर söz. के लिए लेकर में मूट 2 अपॉन here स्जिटेस माइनस ुब इप upon object distance पहली सर्फेस के लिए इमेज वी डाश है वी डाश पे बन रही है और दूसरी और पहली सर्फेस के लिए objective है is equal to mu2 minus mu1 upon radius radius मतलब first surface की जो radius of curvature होगी वो r1 होगी तुमने r1 लिख दी symbol सी बात है ठीक है इसके बाद दूसरी सर्फेस की बाद करेंगे तो अब देखो यह पहली सर्फेस के लिए जो रे आ रही थी वो तो हवा से आ रही थी लेकिन दूसरी सर्फेस के लिए तो रे ग्लास में से आ रही है तो दूसरी वाली सर्फेस के लिए जो लाइट जा रही है वो जा रहे है denser to rarer कहां से कहां denser to rarer और denser to rarer के लिए फॉर्मूला होता है mu1 upon image distance minus mu2 upon object distance तो एक बद होता हो मुझे एक बद होता हो mu1 upon image distance तो भई इस वाले second वाली surface के लिए finally जो image है वो कहां पर है i पे यानि कि mu1 upon क्या लिख दिया i की distance क्या है v minus mu2 upon object distance second वाली surface के लिए object है i dash i dash की दूरी है v dash और इसको मने क्या बनाया mu1 minus mu2 upon r क्योंकि बस mu2 और mu1 के places interchange होने हैं बात समझ में आ रही है अच्छा इसके बाद देखिए ज़रा इसके बाद हम क्या कर रहे हैं कि यहाँ पर mu1 upon v minus mu2 upon v dash एक ही बाद है अब यह लिखा है mu2 minus mu1 और यह लिखा है mu1 minus mu2 अब हम क्या चाहते हैं कि यह दोनों सेम हो जाएं तो हमने करा यहाँ पर एक minus sign लगा के इनके अंदर position बदल दी देखो जब subtraction में position बदलनी होती है तो minus sign लगाना होता है मतला हमने minus sign लगा के इनसकी position बदल दी मुवन माइनस mu2 को मुट्व मामा बना दिया जब open करेंगे तो minus ka mu2 हो जाएगा फिर से plus ka mu1 हो जाएगा ठीक है यह first equation हो यह second equation हो गई अभी हम क्या करेंगे first और second equation को add कर देंगे तो जब हम first or second equation को add करेंगे तो आप यहां से देख पाएंगे, कि देखो, जब फ़र्स रुस्ट सेकेंड एक्विशन को एड करेंगे, तो आप यहां से देख पाओगे, कि मूटू अपॉन वी डैश, यहां पे पॉसिटिव है, और मूटू अपॉन वी डैश हैं पे नेगेटिव है, तो सिर्फ क्या बचेगा, mu1 upon v, minus mu1 upon u, देखे जरा, क्या बचेगा, यह सा बटा जेता हूँ, मैंने आपको बता है न, देखो जरा, क्या बचेगा, ध्यान से देख लेते हैं, देखो, mu1 upon v, और यह cancel हो गया, यहाँ पर भी add करा, अब यहाँ पर add तो करा है, लेकिन second वाले के सामने minus sign लगा, तो बीचे minus हो गया, तो यहाँ पर बचा mu1 upon v, minus mu1 upon u, यहाँ पर mu2 upon mu1 को common ले लिया, और यह बाहर निकल के क्या आगया, 1 upon r1 और 1 upon r2 minus का, पता, कोई problem इसमें नहीं है सर, इसके बाद देखो, यहाँ पर mu1 बाहर आगया, यहाँ पर simple क्या बचा, 1 upon v minus 1 upon u, यहाँ पर क्या है mu2 minus mu1, और यह क्या है, 1 upon r1 minus 1 upon r2, as it is रखा, अब देखो, mu1 की जगह पे, अब यह जो mu1 है, यहाँ पर into मैं, यहाँ पहुचा दिया, divide में चला गया, यह देखो, divide में चला गया, तो mu2 के नीचे भी गया mu1, ठीक है, और mu1 की नीचे भी गया mu1, तो mu1 से mu1 कटा, तो 1 बचा, ठीक, mu2 से mu1 नहीं कट पाया, तो hazard is लिख दिया, पता हुझा, clear है, clear है, ठीक है, याद रखेंगी, अच्छा, और focal length का formula होता है, 1 upon f is equal to 1 upon u plus 1 upon v, लेकिन lens में होता है, 1 upon f is equal to 1 upon v minus 1 upon u, इसको अपन lens formula बोलते हैं, यह जो derive कर रहे हैं, वो lens maker formula है, और जो u, v और f के बीच में relation देता है, उसको अपन lens formula कहते हैं, ठीक है, तो देखो, lens formula क्या निकल का है, 1 upon f is equal to mu2 upon mu1 minus 1, ठीक, और यहाँ पे r2, dance देखना, इसके बाद देखो, यह तो अपने पास formula बन गया, लेकिन क्या होता है, यह mu2 upon mu1, यह बड़ा सा formula, यह अगर आप याद रखोगे, तो बच्चों आपको कभी कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, इसके अंदर, ठीक, लेकिन अगर आप shortcut की ओर जाना चाहते है तो आपको कभी कभी फिर open करना पड़ेगा, जैसे की, mu2 को, अगर आप mu मान ले, क्या मान ले, mu, जैसे मान के चलो कि light, जो है, air से glass में जा रही, normally light, हवा से glass में जाती है, air से glass में, तो अगर आपने mu2 को मान लिया, mu, और mu1 को मान लिया, air के लिए, 1, तो final जो आपका formula बन मैं कहूंगा, यह तो हो गया, simple air के लिए, air और glass या air और water या किसी की चीज़ के लिए, ठीक है, मतलब air के लिए हो, ठीक, अब यह किसी भी medium के लिए, जो है, आपके लिए applicable हो सकता है, ठीक है, जैसे मान के चलिए, कि मैं आप से कहता हूँ, कि light जो है, यह कहां से कहां जा हुआ है, हमारा, मान के चलो water में, कहां रखा है, water में, तो अब मुझे आप यह बताओ, कि light कहां से कहां जाएगी, light water में घुसेगी पहले, और फिर glass में जाएगी न, इसका मतलब light जा रही है, water से glass में, water to glass, तो सर ऐसे case में, हम refractive index को कहा लिखते हैं, तो मैंने का refractive index को ल water से glass में light जा रही है, ऐसी लिखते हैं, तो इसको क्या लिखा जाएगा, formula क्या बनेगा, mu g upon mu w, ठीक है, बस यह बात आप याद रखो, अच्छा तो final अपना formula कुछ यह था न, 1 upon f is equal to mu 2 upon mu 1 minus 1, और यह 1 upon r1 minus 1 upon r2, यह बात आप याद रखेंगे, अच्छा, 1 upon f is equal to, अब देखेंगे हैं, light पहले किसमे थी, water में, तो mu 1 की जगे में लिख दिया, mu water, और फिर किसमे चलेगे, इक glass में, minus 1, बस अपन इसको use करें, 1 upon r1 minus 1 upon r2, अपन यह लगाएंगे, अच्छा, एक बात का बहुत ध्यान रखना है आपको, क्या, एक चीज बहुत जाद ही important है, वो of curvature, मतलब इसमें आप से कहा जाएगा, by, by मतलब दोनों, दो, by convex lens, दोनों side से convex है, by convex lens, ऐसी condition है, ऐसी condition में, दोनों की radius of curvature, same रहेगी, तो देखो जड़ा, इसकी radius अगर r1 है, तो इसकी radius भी r1 होगी, या मैं कहूं, इसकी radius अगर r है, तो इसकी radius भी r होगी, लेकिन, याद रखो, याद रखो, यहाँ पे देखो, यह पहली वाली surface है, first वाली surface, और यह second वाली surface है, तो आप भी देखो, यह जो पहली वाली surface की जो radius है, यह right में जा रही है, तो हम r1 की जगे plus r लेंगे, और दूसरी वाली surface की जो radius है, वो left में जा रही है, तो हम उसक तो इस तरीके से अपन लेंसमेकर फॉर्मूले के नुमेरिकल करेंगे और नुमेरिकल इसके लेंसमेकर फॉर्मूले में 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 लेंसमेकर फॉर्म है और एक एक से Partners है तो हम इसको plan Knox कहते हैं क्या कहते है Corn Conげ अगर आप यह बात समझ गए न तो अराम से सारी समझ जाऊ उए ठीक इसी परकार से ध्यान देजिकर वित्टा इसा भी गो सकता है तो गनरल हम इसकी बात करते तो दोनों साइट से कॉन्वेक्स है तो हम इसको बोलते हैं बाय कॉन्वेक्स लेंज का बोलते हैं बाय कॉन्वेक्स लेंज ठीक है अच्छा अब एक लेंज क्या है बाय मतलब दोनों साइट से कॉन्वेक्स है यह लेंज ऐसा है ठीक यह देखो ऐसा अब यह दोनों साइट स से इसकी केव बन रही है तो दोनों साइट से कैसा है यह बाए कॉन केव ठीक है अच्छा इसके बाद देखिए जरा एक लेंस क्या है ऐसा भी हो सकता है इसको बोलते हैं प्लेनो कॉन केव प्लेनो यानि एक साइट से प्लीन है और यह हो गया प्लेनो कॉन केव ठीक है चलिए हम यह मानके चलते हैं यह हम अज्यूम करके चलते हैं कि इस वाली लेफ्ट वाली सर्फेस को आप सर्फेस वन नाम देंगे और इस वाली सर्फेस को सर् radius तो नहीं ना तो plane surface की radius of curvature क्या लेगे इस side की radius of curvature यह देखो यह अगर इस side वाली मतब़िस side where surface को आपने one ही माना है तो देखो r1 की value इसकी radius of curvature क्या है वो लग कुछ नहीं तो इसकी radius of curvature को infinite माने क्यों अगर हम इस plane का circle बनाएंगे अगर इसको ऐसे मानते हूं तो बहुत बड़ा circle बनेगा इसकी radius infinite होगी ठीक है तो इसकी radius infinite r1 की value infinite माने जाएगी अच्छा अब r2 की value लेट से इसकी radius r है तो अब इसकी radius तो अगर हम इस वाले circle को complete करेंगे तो इसकी radius इसी side आईगी ना left में तो हमने इसको क्या साइन माना minus sign तो इसको हमने लिए minus r अब आप समझदार बच्चों सारे अब देखना यहां पर यह first surface है और यह second surface है तो अब r1 इसकी radius का होगी right side होगी तो हमने इसको positive r मान लेंगे या positive r1 ले लेंगे ठीक है और यहां पर देखो r2 की जगह है r2 की जगह है यह r2 जैसे left में r2 की radius कहां जाएगी यह radius left में जाएगी तो हमने इसको कहा माना minus r ले लिया अगर इनकी radius same है और अगर अलग-अलग है यह हमसे कुछ कहा नहीं जा रहा है तो हम r1 r2 ही consider करेंगे इसी परकार से आप समझ गए कि यहां पर first surface देखो यह concave है first surface की radius left में होगी ना left में तो यहां पर r1 की value भी हमने क्या ली negatively ठीक है r2 की value यहां पर देखो r2 की इसकी radius decide होगी तो यह value हमने positively ठीक इस तरीके से किसकी radius का मुख कि side को खुल रहा है वो decide करता है ठीक है कि radius positively नहीं है कि negative ठीक यहां पर r2 बताओ ज़रा कैसा होगा positive negative answer बस आप यह बात याद रखेंगे और इसके अब आप सारे यह बढ़ी है इसके questions बताता हूं टेक जो की exam में पूछे जाते हैं टेक देखें तरह question क्या दिया जा रहा है ध्यान से पढ़ेंगे अच्छे solve करेंगे the radius of curvature of the lens sorry the radius of curvature of faces of double convex lens double convex lens मतलब दोनों side से convex है टेक लेकिन इस बार यह ऐसा case नहीं है कि दोनों का same radius of curvature हो आरवन आट्डू की value सेम नहीं है ऐसा हो जबता है कि यह इस side से ऐसा है और दूसरा side से ऐसा है तो दोनों हैं तो convex लेकिन एक surface की radius of curvature कितनी है एच्छे आरवन यह surface माल लें इस तरहीं से lens नहीं माल लिया ठीक है देखो तो आरवन की value कितनी हो गई आरवन की value अब फस्ट वाली surface है तो हमने का कि भाई यह positive 10 हम इसको माल लेते हैं राइट side जा रहा है second वाली surface का मूँ इस side हो खुला है left में तो आरटू की जग हमने क्या माल लिया left में जाएगी तो माइनस 15 सेंटीमेटर बस focal length दी है क्या दी है focal length 12 सेंटीमेटर अब obviously बात है convex है तो generally 6 में से 5 cases में क्या बनती है 6 में से 5 cases में focal length positive होती है बस virtual erect वाले case में focal length negative होती है अगर वो case पूछना होगा तो फिर यहां लिख करके देगा टेक what is the refractive index of glass तो refractive index आपको निकालना है टेक तो lens maker formula हम यहां पर simple लगाएंगे अभी lens maker formula हम लगाएंगे तो वह आप जानते हैं क्या होता है one upon f is equal to mu minus one जब तक अलग-अलग medium की बात नहीं करी तो हम simple simple की बात करेंगे टेक है अच्छा वैसे आप formula यह होता है यह one upon f mu two upon mu one minus one ठीक है बात समझ में आ रही है चलो सब सिखा देंगे आपको tension मतलो ठीक तो अभी simple एक ही medium की बात करी जा रही है ठीक है तो हमें ज्यादा दिमाग पर लोड ना देते हुए simple लिख देना है mu minus one और यहाँ पी का लिखना है one upon r1 minus one upon r2 ठीक है one upon f is equal to one upon f की value तो मैं पता है कितनी है one by twelve is equal to mu की value अच्छा refractive index नहीं दिया ना इस lens का नहीं दिया ना तो हमें mu की जगह mu रखना है mu minus one one upon r1 की value क्या है r1 की value प्लस का 10 minus r2 की value क्या है r2 की value है minus का 15 तो हम इसको plus का 15 कर देते हैं क्योंकि minus का 15 लेखा था इसको further solve करते है solve करने पे क्या मिल रहा है देखो ज़रा one by twelve is equal to mu minus one और यहाँ पर क्या चल रहा है यहाँ पर चल रहा LCM आएगा 30 30 LCM आने पर यहाँ पर आ जाएगा 3 यहाँ पर आ जाएगा 2 यह हो गया 5 by 30 इसको अगर हम divide करके solve करेंगे तो यह आ जाएगा 1 by 6 1 by 6 यहाँ पर इसको 1 by 6 को चलो अगले step में कर देते हैं ठीक है ताकि जो बच्चे टेलिग्राम पर नूट्स डाउनलोड करेंगे उनको जो है यह सारी चीजें अच्छे से मिल जाएगी 1 by 12 is equal to mu minus 1 और यहाँ पर क्या चल रहा है इंटू में है 5 by 6 तो यह solve करके 6 से यह कटेगा तो 1 by 2 और is equal to mu minus 1 अच्छा क्या यह सही किया है मैंने एक बार देख लेते हैं जी 1 by 6 ठीक है 5 by 6 सुरी सुरी तो यह बचेगा 1 by 6 यह cancel करेंगे तो 1 by 2 अब देखो यह यह बचा है 1 by 2 यह minus 1 और जाएगा तो plus का बन हो गया इसको solve करेंगे तो 0.5 plus 1 तो mu की value आ गई 1.5 मतलब यहां पर refractive index की value क्या गई 1.5 और refractive index ही कोई unit नहीं होती तो आप इस तरीके से इसको solve करेंगे तेक अच्छा सब इस पर क्या ऐसे ही question आते हैं हाँ इस पैसी question आते हैं कुछ changes हो क्या आते हैं वो भी आपको कराता हूं tension मतलो देखो ज़रा next question देखो यहां पे फिर से आईए ठीक है देखे तरह क्या पूछा गया है यह तो एक number में भी पूछा जा सकता है हां अगर एक number में आएगा तो कैसे करना है देखते ही कैसे trick को या उस चीज़ को पकड़ लेना है अपनको जो भी hint है हां और अगर तो तीन number में आजा solve करने को तो solve कैसे करेंग यह भी आपको बता देते हैं ठीक क्या लेखा है एक concave lens इस बार कैसा lens है concave lens है ठीक है of refractive index 1.5 concave lens है जिसका refractive index का है 1.5 है concave lens का refractive index 1.5 है is immersed in a medium of refractive index 1.65 अरे भाई साब क्या दिया जा रहा है कि एक concave lens है इसको किसी medium में immerse करा जाता है मतलब डुबाया जाता है देखो जब कोई lens खाली air में रखा होता है air में तो उसकी light को bend करने की ताकत कुछ और होती है हाँ और medium में जिसे liquid में दूद में पानी में केरोसिन में आप डुबा दें उसको तो उसकी light को bend करने की ताकत कुछ और हो जाती है मतलब उसकी light को focus करने की जो ताकत या capacity है वो बदल जाती है तो हम कहते हैं जब किसी lens को किसी medium में रख देते हैं तो light को मतलब तो उस lens की जो focal length है वो बदल जाती है ठीक है focal length कितनी हो जाती है forskarl लेंच बदल जाती इसका मतलब है और वो लाइट को हो सकता है कंट डाइउर्ज करने के जगए कनवर्ज कर एилась कर दाइउर्ज करे यह कोई आए है नहीं है चीज़ समझनी हमें तो यहां पर बात कही जा रहे ही वह है कि-स तरिके से किसी मीडियम में हमें नहीं पता कौन सा मीडियम है बस मीडियम में डूबा दिशुन तो पूछ रहा क्या राकिया है क्या झाइक अपी उस लैंस की तरह भी भी कही बहन कर एगा या convex lens बन जाएगा या कुछ और बन जाएगा तो हमें बताना है nature of lens तो देखिए ऐसे case में आप समझेए कि light जो है अब जो आईगी वो कहां से कहां जाएगी कहां से कहां जाएगी लाइट जाएगी इस बार मीडियम से लाइट कहां से जाएगी लाइट जाएगी इस बार लाइट कहां से कहां जाएगी मीडियम से जाएगी लेंस में तो लाइट जाएगी मीडियम से मीडियम से लेंस में ठीक तो बता हो ज़रा इसको refractive index के form में कैसे लिखते हैं इसको लिखते हैं देखो light कहां से जा रहे है medium से lens में medium से lens में याद रखेंगे ठीक अच्छा तो म्यू की जगह क्या आएगा इस बार म्यू किसमें जा रही है lens में तो म्यू L अपॉन म्यू M यह सिखाया है आपको आज की इस lecture में हाँ refractive index में ही सिखा दिया था हाँ देखो तो बात समझ गए म्यू L अपॉन म्यू M तो आप यहाँ पर समझे कि पहले जो पिछले वाले case में हम formula बना रहे थे 1 upon f is equal to mu minus 1 1 upon r1 minus 1 upon r2 के बजाए इस बार हम यह देखें कि light कहां से कहां जा रही है देखो जरा तो light जा रही है medium से लेकर के lens में तो formula जो बनेगा इस बार वो यह बन जाएगा देखो जरा 1 upon f is equal to ज्यादा dark हो गई देखें जरा समझ में आ रहा है ना समझ में आ रहा है 1 upon f is equal to देखो mu L refractive index of lens upon refractive index of medium minus 1 अब यहाँ पर नातों में यह बताया ठीक है कि दोनों की radius of curvature वगरा का है हमें कुछ नहीं बताया ठीक है कोई बात नहीं है कोई बात नहीं बस इतना तो पताया ना koncave lens है क्या पताया concave lens है तो concave lens में यह clear है let's say concave lens में यह clear है कि पहली surface negative होगी पहली surface negative होगी पहली surface की radius और दूसरे surface की radius positive होगी, r2 की value positive होगी, r1 की value negative होगी, say, say, यहाँ पर देख लो, हम यह assume कर लेते हैं कि अगर r1 और r2 बराबर हैं, r1 is equal to, let's say, minus r, r2 is equal to, let's say, plus r, सिर्फ यह आपको concept बताने के लिए कर रहा हूँ, उदर बाइ direct हो जागा, देखो, तो 1 upon f is equal to, आप यहाँ पर देखें, mu l upon mu m, तो mu l, lens का refractive index का है, 1.5, 1.5, ठीक है, mu m, medium का refractive index का है, 1.65, minus 1, यहाँ पर देखो, 1 upon r1 की जगह है, minus का r, r2 की जगह है, plus का r, ठीक है, तो यह कुछ ऐसा बचेगा, मतलब आप यहाँ पर देखो, कि अगर हम इसको solve करेंगे, तो यह जो value है, यह negative आएगी, पक्का, ठीक, अगर हम इसको solve करेंगे, देखो, जिस liquid में इसको डुबाया जा रहा है, जिस liquid में इसको डुबाया जा रहा है, यह कहूँ, जिस medium में इसको डुबाया जा रहा है, उसका refractive index ज़ादा है, तो अगर हम इसको solve करेंगे, तो value 1 से छोटी आएगी, अब यह value 1 से छोटी आएगी, अब इस 1 से छोटी value में से 1 को घटाएंगे, तो यह value भी negative आएगी, तो 1 upon f, यानि की focal length की जो value आने वाली है, यहां से, यह क्या आएगी, यहां से जो 1 upon f की value आने वाली है, यह value आएगी, positive, तो 1 upon f is equal to value कैसे आएगी, positive, ठीक है, thus, lens will behave as convex lens, क्योंकि focal length positive किसकी होती है, convex lens की होती है, ठीक है, तो आप इसको देखते ही पहचान जाएंगे, आप इसको देखते ही पहचान जाएंगे, clear है, कैसे पहचानेंगे, देखो, अगर हमें यह पता है, concave है, तो यह value negative होने वाली है, concave है, तो यह value negative होगी, यह वाला term negative होगा, इसके बाद, आप यह देखो, कि यह वाली value negative या positive होगी, वो decide कर लेगी, ठीक है, आप जिस medium में डुबाया जा रहा है, उसका medium बड़ा, जो refractive होगी जादा है, तो यह वाली value भी negative होगी, ठीक है, इस तरीके से आप जो इसको decide करेगी, चलो एक question और बताते हैं, आप इसका screenshot ले सकते हैं, क्योंकि इस type of question क्या है, पूछे गए हैं, काफी बार पूछे गए हैं, ठीक है, तो अभी देखिए तरह, ध्यान से देखो, तो अभी आभी देखो, इस question में क्या दिया जा रहा है, कि by convex lens है, made of transparent material of refractive index, mu is equal to 1.25, मतलब यहाँ पर जो refractive index किसका दिया है, lens का refractive index 1.25 है, ठीक है, इसके बाद, is immersed in water, water में इस lens को डुबाया दिया गया, और water का refractive index है, 1.33, कितना है, 1.33, can I build the lens, behave as converging और diverging, lens कैसे behave करेगा, converge करेगा light को, यानि convex, या diverge करेगा, यानि concave, ठीक है, give reason, reason के साथ आपको बताना है, तो condition ये देखिए, lens को किस में डुबाया गया, lens को डुबाया गया, पानी में, और आज यहां पर ये कहावत, जो है, सही हो गई, कि आज blue है, पानी, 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 रे, ठीक है, देखो जरा, बात clear है, देखिए, तो ये कॉंसे lens को डुबाया जा रहा है कॉंसे lens को convex, by convex lens by convex करा है तेक है, हम यहाँ पर by convex lens है, दोनों की radius of curvature यहाँ पर हम same मान के चलेंगे तेक, देखो convex lens को पानी में डुबाया अगर radius of curvature नहीं दी है मैं तो, देखे अब यहाँ पर ऐसे case में देखो light कहां से जा रही है water से lens में light कहां से जा रही है light जा रही है water से lens में तो सीडी सीडी बात है कि यहाँ पर light जा रही है water से lens में तो यहाँ पर बस simple क्या लेखना है lens में जा रही है तो lens में, कहां से बॉटर से कैसे बनाया सर देखो लाएट जा रही है बॉटर से लेंस में जिसमें जा रही हो इसको उपर रखते हैं जहां से आ रही हो उसको नीचे रखते हैं ठीक है ठीक फॉर्मूला क्या बनेगा वन अपॉन एफ इस एक्वल 2 मू कहां से लाइड आ रहे सिंपल लिख देता हूं मू अपॉन डवल्यू माइनस वन टेक इंटू में क्या है वन अपॉन आर वन माइनस वन अपॉन आर टू यहां पर कुछ दिया है क्या कुछ नहीं दिया अब इतना तो हम समझते हैं कि कॉन्वेक्स लेंस है और वाली यहां से पटा पढ़ रहा है कि यह वाला टर्म पॉजिटेव वहने वाला है कैसे सर यह देखो वन अपॉन अक्षायर है तो यह वाला टर्म देख लेता है लेंस का रएक्स कितना है 1.25 और इसका रइफरेक्टिव इंडे कितना हे गा वाटर का 1.33, ठीक है, माइनस का 1, 1 upon F, देखें जरह 1 upon F, और 1.25 ये value क्या आएगी, ये value आएगी, negative, तोगी इसका denominator जो है, बड़ा है, और ये छोटा है numerator, ये value negative आई, ये value क्या आई, positive, तो 1 upon F is equal to answer क्या आएगा, और नेगेटिव फोकल लेंद किसकी होती है, नेगेटिव फोकल लेंद होती है, कनवर्जिंग लेंज की, किसकी होती है, कनवर्जिंग लेंज की, अच्छा, यहाँ पर आप याद रखिए, जिसको अभी हम आगे पड़ने भी वाले हैं, कि 1 upon F, जो है, ये power of lens का formula है, power of lens, त अगर आपसे पूछ ले जाए power of lens क्या होगी तो 1 upon f की value निकाल के जो भी निकल के आएगा आप उसको power of lens बताएंगे और इसकी जो unit होती है वो होती है diopter ठीक है आगे हम इस पर discuss करने वाले हैं कि power of lens actual में क्या होता है तो इस तरीके से आपसे पूछा जा सकता है कि देखो त सॉरी negative focal lens यहां पर diverging सॉरी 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 क्योंकि यहां पर अभी जो है यह कॉंसलेंस हो गया देन कि diverging lens कि इसको मैं दोबारा से लिख देता हूं diverging lens ठीक है तो आप यहां पर देखें कि diverging lens हो गया और diverging lens क्या है diverging lens concave lens होता है कौन सा होता है concave lens होता है बताइए ज़रा clear है देना तो इसका मतलब convex lens इस वाटर में concave की तरह है बेव कर रहा है तो इस तरीके से हम जो है सारी जिए अब लिख देंगे आपको बता देंगे वैसे ठीक है चलिए अब इसमें से मान के चलो मान के चलो कि आप से पूछे कि फोकल लेंद कितनी हो जाएगी तो इन वैल्यूस को रखना और यहां पर जो वैल्यूस दियोंगी उनको रखना काम बन जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं इसी तरह क्वेशन जो है पूछे जाते हैं चलिए नेक्स हम देखत ऑफ लेंसे को पूछेंगे पूछेंगे पावर अफ लेंस में ट्क है पावर अफ लेंस कहां दिया हुआ है हम इसको थोड़ा सा ऊपर कर गप अब देखो पावर ओफ लेंस क्या होता देखो आप समझते हैं लेंस एक्ट्वल में क्या है लेंस एक ऐसी ट्रांस्पेरेंट सर्फेसेज का कॉंबिनेशन है जो लाइट रे को बेंड करती है कनवर्ज करती है या डाइवर्ज करती है है ना बात समझ में जहां लगाना है लेंस का क्याम होता है लाइट को बेंड करना लाइट को बेंड करना ठीक है अभी आप यहां पर समझेए अभी आप यहां पर समझो कोई भी लेंस कोई भी लेंस सोचना कि जितना पावरफुल होगा वो लाइट को उतना ही ज़्यादा बैंड कर देगा कोई भी लेंस जितना पावरफुल होगा वो लाइट को उतना ही ज़्यादा बैंड कर देगा बात समझेगा तो मान के चलो कि ये lens ज़्यादा powerful है तो ये light आई गे यहां से और ये इस lens को यहीं पे इसने bend करा दिया मतलब इसका focus यहीं पे बन गया अब मान के चलो ये lens जो है कम powerful है तो आप सभी बच्चे जानते हैं कि कम powerful lens है इसका मतलब ये हो गया कि ये light को bend आसानी से नहीं करा पाएगा तो light जो आ रही है ये आसानी से bend नहीं हो पाएगी और नहीं हो पाएगी तो ये दूर जा करके bend होई यानि कि इसने bend तो कराया लेकिन इसमें उतनी power नहीं थी कि light आई और ऐसे ही मोड दिया ठीक है तो आप समझें यहाँ इसका focus का हुआ इसका focus हुआ यहाँ पर है ना तो आप यहाँ पर क्या देख रहे हो कि जो lens की जो power है lens की जो power है power of lens का मतलब क्या है light को bend करने की power light को bend करने की power तो आपने आपर क्या देखा कि अगर light की जो power है लेंस की जो पावर है वो ज्यादा है तो लाइट को ज्यादा बेंड कराके जल्दी फोकस पे मिला देगा ठीक है तो और अगर लेंस की पावर कम है लेंस की पावर कम है तो आप क्या देख रहे हैं कि लेंस की पावर कम है तो उसको धीरे धीरे बेंड कर पाएगा और focal length किसमें लेनी है मीटरमें तो आप यहां पर दिखिए कि पावर ओफ लेंज कि यहां आदा एब इसकां बोलते हैं पावर ओफ लेंज टीए अब देखिए आपकe पावर अफ लेंज का फॉर्मूला क्या क्या बन जाएगा वन अप स्की 24 यूनिट क्या है 24 के एई सा यूनिट एदायोप्टर क्या है डायोप्टर तो एसे हमारी जो आंग जो नंबर होता चसमें कह वह जैसे आपको दिया होता है प्लस-2 दायोप्टर मइनस2 डायोप्टर तो वह focal length positive होती है और वान अपन एक वह भी तो जो हे आप समझें कि यह देखो focal length positive थे पावर ही positive टिक ये यह ता हो गया थो लेंज़ एक साथ रख़ें इस तरीके से तो क्या होगा तो अभी 108 intensity लगा होगा ठीक positive power इसका मतलब convex lens लगा होगा clear है बात नहीं बात समझ में आ रही है ठीक है तो power of lens आपको समझ माया होगा तो कहीं पर भी power of lens निकालनी है तो आपने one upon f की value निकाल दी तो समझ लो power निकल गया है ठीक है बात समझ में आ चलिए आगे बढ़ते हैं और next topic जो में मिल रहा है यह मिल रहा है power of sorry combination of lens लेकर उससे पहले हमने आपको एक question जो है यह कराना है जिसको हमने जो है नीचे slide करा था question में क्या दिया जा रहा है how does the focal length of lens change when red light incident on it is replaced by violet light ते दियान दो जरा क्या कहा जा रहा है कि red याद रखिए जो red light है इसकी wavelength जदा है डाइड-Light की क्या है be linked जदा है आप समझते हैं red light की wavelength सबसे जदा होती है ठीक है highest wavelength है ठीक है और violet light की जो wavelength है violet की eta components काहसी होती है lowest वेलेंट इसकी कैसी है इसकी वेलेंट है लोएस्ट या कए इसकी लीस्ट वेलेंट है तो अगर हम बात करें यहां पर अगर हम बात करें यहां पर colors की तो यहां पर आप देखिये कि अगर wavelength highest है तो इनकी जो speed या कहें कि जो velocity होगी ये भी कैसी होगी, ये भी होगी highest ठीक है, highest ठीक और ये वाले case में इसकी velocity भी होगी, एकदम least velocity, क्या होगी, least velocity ठीक है अभी आप ध्यान से देखिए अभी आप ध्यान से समझे कि यहां पर आपको क्या करना है अब आपके दिमाग में अगर आप यह बात समझ गए तो आपके दिमाग में एकदम क्लियर कट में गी इंदम क्लियर कट में में देखो बताता हूं मानके चलो कह यहां से कौन से यहां से आई लेट्से यह कौन से लाइट आ रही है रैड़ लाइट आ रही थी न अब रैड़ लाइट में पूर्ण की जो वेलोसिटीrien र्याण लेट की वेवलेंट ज्यादा तो इसकी स्पीड ने वेलासीटी भी ज्याधा आप देखो कोई चीज बहुत स्पीड में आ रही है तो उसको बैंड करना थोड़ा सा मुश्किल होता है है ना तो यह जो लेंस है उसको इतनी जल्दी आसानी से बैंड नहीं कर पाता और यह लाइट को रिप्लेस करते हैं ब्लू लाइट से कौन से लाइट से ब्लू ब्लू कर रहा है ठीक है वालेट तो यहां पर समझे यह आपको अलका सा वालेट कर देखने को मिल जाएगा है अगर इसको हमने वालेट लाइट से जो है रिप्लेस कर आप मान के चलना यह वालेट है तो अभी क्या होगा हलाकि वॉयलेट तो नहीं है लेकिन हम मान लेते हैं वॉयलेट देखेगा भी निवाइट पे ठीक है तो अभी आप समझे कि अगर हम इसको वॉयलेट से रिपलेस कर देते हैं तो अभी क्या होगा वॉयलेट की जो speed यानि जो velocity वो कम है अब धीमे धीमे आरी धीमे धीमे तो lens को इसको bend कराना थोड़ा सा आसान होगा तो lens पकड़ के इसको यही मोड देता है तो यहाँ पर फोकस बन जाता है तो आप यहाँ पर देखिए कि अगर ऐसा वाला case बनता है तो यहाँ पर focal length क्या है फोकल length कैसी है फोकल length जादा है तो power lens की कैसी हुई red वाले case में power कम हुई तीक है अब यह वाले case में focal length decrease हो गई और power क्या हो गई तो यह आपको समझना है तो यह कौनसी light हुई यह तो red हो गई और इसको मने कौनसी माना इसको मने violet light माना बात clear हो गई तीक है आप इसको याद रखेंगे अच्छा काफी conceptual सा question है और यह पूछे गए हैं CBSE में तीक है याद रखेंगे इनको one mark question के study कुछ में भी जो है पूछा जा सकता है ठीक है आगे बढ़ जाते हैं और next हम बात कर रहे थी किसकी combination of lens के ठीक है इसमें भी आपको अच्छे question करके दिखाएंगे combination of lens क्या होता है दिखो अभी आप इतनी बात तो समझते हैं कि lens क्या है lens maker formula का है सारी बात है combination of lens में आप से कहा जा रहा है कि अगर हम जिसे एक convex lens image बनाते हैं तो वो यहाँ बन जाती है इसे image सहत बंचे इसे बनती है अगर मानके चलो कि दो lenses को अउसे साथ चिपका करके रख座ें तो image का formation किस प्रकार से होगा यह मैं समझना है बलांज को अगर हम एक साथ रखधें तो image का formation कैसे होगा यह मैं समझना बहुत वो दो lenses जो ए दोनों conv eggs हो सकते हैं दोनों Concave भी हो सकते हैं एक Convex एक Concave भी हो सकता है एक Plano Convex और Concave Lens ऐसे भी कुछ भी जो combination हो सकता है तो सभी के लिए आपको सारी चीज़ यहां पर समझ में आ जाएंगी देखो जब lenses combination में रखे होते हैं तो किस तरीके से image का formation होता है let's say Convex Lens के हम बात करते हैं जैसा पढ़ाया जा रहा है वैसे एक्जाम में आएगा टेंशन मत लेना ठीक है देखो मान के चलो यह हमारे पास दो Convex Lens हैं सबसे पहले क्या हुआ कि यह एक light रहाती है यहां से अब समझना यह light रहा है यह light रहा है अब अगर सिर्फ एक Convex Lens होता तो light को इस तरीके से यहां focus करा देता है ठीक लेकिन दूसरा Convex Lens भी है पहले Convex देखो पहले Lens के कारण तो image का formation यहां हुआ लेकिन ये तो क्या कहलाएगा ये वाला point क्या कहलाएगा क्या finally यहां पर image बनीगों नहीं यहां पर image बनती अगर एक ही Lens होता तो बन गया लेंस मेंकर formula इसा केस बन रहा है तो देखो यह क्या है यह पहले Lens के लिए इमेज है यह क्या है.. image for first lens image for first lens यह पहले lens के लिए image ठीक है अब देखिए ज़रा अब यहां पर actual में क्या हुआ कि यह जो lens है यह image यहां पर बंद दी अगर सिर्फ एक lens होता लेकिन दूसरा lens भी है तो दूसरा lens भी तो इसको bend करेगा दूसरे lens ने इसको यहां से ऐसे bend कर दिया तो final image जो है वो यहां पर बन रही है यहां पर बन रही है तो तो आप देखो यह जो आई डैस जो है यह पहले लेंस के लिए ने क्या करा इसी इमेज को खिसका के यहाँ बना दिया तो दूसरे लेंस के लिए जो आई-डैस यह क्या है object है. किया है? object for second lens. लेंस टीक है? याद रखेंगे. क्योंकि मैंने आपको पहले भी बताया था lensmaker वाले केस्मे अभी भी बता रहा हूं क्या बता रहा हूं? जैसे यह आपको याद आजाया है कि हाँसर आपने बताया था, यह आपके पास एक mirror रखा है इस तरीके से तिक और यहां पर भी आपके पास एक यह mirror रखा है तो आप यह देखो कि इसकी image जो जैसे आप यह देखो यह lens one है या सॉरी यह mirror one है तो आप यहां पर क्या देख रहे हैं कि mirror one के लिए तो object यह है अब mirror two के अंदर भी इसकी image बन रही है यहां पे तो बताओ जरा mirror two ने सीधा इसको तो देखा नहीं है mirror two ने तो इसको देखा है ना इसमें जो image बन रही थी तो जो mirror one के लिए image है वो mirror two के लिए object का का काम करेगा है ना तो जो lens one के लिए जो image है वो lens two के लिए object का का काम करेगा है ना यही बात हमें ध्यान रखनी है clear है है ना उम्hmीद करणगा, आपको सब समझ में आ रहा होगा, ठीक है?। तो देखिया ज़रा, यहां पर फिर से, यहां पर फिर से. देखो ज़रा, अब क्योंकि जैसे हमने lensmaker formula में समझा था, जैसे हमने किस में समझा था? lensmaker formula में समझा था, ठीक है?ow認真, lensmaker formula बना था refraction formula से और refraction formula में हमने already sign convention का use कर लिया था uv के साथ है ना तो फिर अपने lensmaker formula में sign convention का use नहीं करा ठीक है combination of lens बना है यह lens formula से और lens formula जो derive करते समय हमने sign convention का use already कर लिया था तो repeated sign convention का हम यहां पर यूज नहीं करेंगे मतलब यू वी के लिए साइन केंवेंशन का यूज नहीं करेंगे सब कुछ पॉजिटिव ही लेंगे बुक्स में मैंने आपको पहले ही बताया कि हर चीज अलड़ी मेंशन है तो साइन केंवेंशन को लेकर के प्रॉब्लम में मताना जो बता रहा हूँ बस पर आखे बंद करके आप विश्वास कर सकते हो आखे बंद करके विश्वास नहीं करना तो आपकी मर्जी आप जहां से विश्वास करो वहां से कर लेना तीक है देखे जरा बस मैं उन बच्चों को अश्वार कराना चाहता हूं और हमेशा जो उमीद करते हैं ट्रस्ट करते हैं ठीक है हाला कि आप सारे बच्चे अच्छे बच्चे हो लेकिन कभी-कभी कि बच्चों के मन में डाउट आ जाता है तो उसको लेकर के मैं बता रहा हूं आपको ठीक है तो पहली image का formation होता कुछ यहां पे और दूसरी image का formation हुआ यहां पे आप बीच में से इस कुछ है ऐसे bend करा दिये करें तो इस light ray को आप dash dash करके दिखाएं यहां से dash dash का मतलब है कि image बन ती लेकिन बन नहीं पाई वाई साथ बड़ी दुख की distance अब image distance और object distance हमने करके क्यों लिखा है क्योंकि आप यूवी में confused ना हो जाएं तो for lens 1 lens 1 के लिए formula let's say lens 1 की जो focal length है वो f1 है क्या है f1 यह lens 1 है और यह lens 2 है अच्छा यहां पर आपको एक बात याद रखनी है कि assumption क्या है assumption है यहां पर lenses are या lens are very thin lenses क्या है lenses बहुत थिन है तो जो distance जो होगी वो दोनों lenses low या पर center से वो same होगी हर बार लिखते हैं assumption lenses are very thin so distance from from center and both lenses will be same तो distance चाहे center से लोग या दोनों lenses से यह distance same हो जाएगी ठीक है तो formula 1 upon image distance minus 1 upon object distance तो पहले lens के लिए image कौन है i dash मतलब distance in v dash तो पहले lens केolly distance हो वी dash टएक है minus पहले lens के लिए object है यू तो हमने simple 1 upon image distance minus 1 upon object distance थिक है दूसरे lens की बात करते ह। दूसरे lens की लर्ट से focal lens का है f2 तो f2 के लिए image कौन है image V मतलब आई AI है the image और v distance बन रही है ठीक है तो one upon image distance minus one upon object distance तो object second lens के लिए object कौन है i dash कौन है object i dash तो i dash की distance क्या है v dash तो हमने यह बना दिया let's say this is your equation number first and this is your equation number second अब यह दोनों equations को हम add करेंगे अब आप इन दोनों equation को add करोगे तो आपको यहाँ पर कुछ चीजें दिखाई पट रही होगी जैसे कि यह चीज चीज कैंसल हो रही है हाना दोने equation को अपन add करते हैं और add करने के बाद देखते हैं कि यहाँ पर यह cancel हुआ और यह बच गया one upon v minus one upon u अब मानगे चलो तो इसका मतलब है कि पहले lens की focal length f1 थी दूसरे lens की focal length f2 थी अगर दोनों lens combination में आएंगे तो उनकी जो combined focal length क्या होगी वो इस formula से हम निकाल सकते हैं अब अगर ज़रा ध्यान से देखिए अगर मैंने कहा कि पहला lens जो है let's say l1 जो है यह आपका convex है और मानके चलो के l2 जो है यह आपका concave है अगर दोनों convex हैं दोनों convex हैं तो क्या होगा f1 भी positive और f2 भी positive अगर दोनों positive और f2 negative इस तरीके से आप solve करेंगे ठीक है और उसके बाद जो final answer आगर negative आता है तो आपको पता है कि जो दोनों का resultant है वो किस तरहीं के बेएब करेगा positive आता है तो आपको पता है कि दोनों की resultant है वो किस तरीके से羽 बेएब करेगा तो यह convex concave तो formula बन जाएगा 1 upon f1 minus 1 upon f2 यह फिर 1 upon f2 minus 1 upon f1 clear है? अच्छा तो आप यहाँ पर देखिए आप यहाँ पर देखिए also 1 upon f1 को हम क्या बोलते है पहले lens की power 1 upon f2 को हम क्या बोलते है दूसरे lens की power और यहाँ पर क्या हो गया 1 upon f को हम क्या बोलते है यह पी तो जनरल formula यह बन गया concave के लिए p negative होता है convex के लिए p positive होता है तो इस तरहीके से power का formula भी हमने यह बना दिया ठीक है? और आप इसको अच्छे से द्यान रखेंगे ठीक यह combination of lens की power हो जाएगी अगर इस पर बेज़ कोई question आता है तो हम किस तरहीके से करते हैं? यह हम आपको बता देते हैं ठीक है? ध्यान से देखते हैं इसको करेंगे इसके बाद एक और question करेंगे ताकि आपके दिमाग में बढ़िया image बने है ना? और आपको सब कुछ अच्छे समझ में आ जाए तेक, देखो और उसके बाद कोई भी question आएगा तो आपको पता पढ़ जाया कि वही आप actually मुझे इनको किस तरहीके से tackle करना है तेक है? समझते हैं देखो क्या दिया जा रहा है इन following rate diagram are given the position of object O image I two lenses L1, L2 focal length of L1 is also given find the focal length of L2 ठीक देखो यहाँ पर दो lens है यह L1 है, यह L2 है यह diagram बना हुआ है इसमें सारी object distance क्या है image distance क्या है यह सारी बातें आपे लिखी होगी है आप से कह रहा है कि आपको इस second वाले यानि कॉनके लेंस की focal length को आपको निकालना है कौन के lens की ठीक है निकाल लेंगे सार कौन सी बड़ी बात है ठीक है देखो तो सबसे पहला काम हमें यह करना है कि इस ray diagram को पहले समझ लेना है यह diagram को समझ गया जो बच्चा यह मान के चलो कि उसका काम हो गया देखो यहाँ पर यह object रखा है object से एक light रहे ऐसे गई convex lens पर जाके यह strike करे अब convex lens light को converge करता है इसे कुड़ता है तो convex lens ने light को converge करा और यह light यहाँ तक पहुची टिक और अगर यह सीधे जाती तो image का formation यहाँ पर कराती देख रहे हो इस तरीके से यहाँ पर image का formation हो जाता है लेकिन और यहाँ पर जो है इसकी image बन जाती तो convex lens के लिए यहाँ पर image बन जाती हमें नहीं पता यह distance कितनी है क्योंकि हमें diagram में नहीं दी diagram में यह यहाँ तक की distance यह यहाँ तक की यह distance कितनी हमें नहीं पता convex lens के लिए यह object distance है कितना है u is equal to इसके lens negative में है left में है minus यह इसके positive में आना चाहिए तो हमें कहा निकालना है और उसकी focal lens तो पता है कि convex focal lens दी है काम की बात यह है इस पे आप ज़्याद ध्यान देंगे कि देखो यह light ray यहाँ पर जाकर के meet करती लेकिन करी नहीं actual में देखो तो convex lens की image यहाँ पर बनी है convex lens की image यहाँ बनी है देखो i dash लिखा है यानि कि यह image यहाँ पर बन थी लेकिन concave lens के बीच में आने से image यहाँ पर नहीं बनी concave lens ने light को ऐसे converge कराया ऐसे फैला दिया और image अब दूर जाकर के मिली image अब यहाँ मिली यहाँ पर तो यहाँ पर image मिली तो यहाँ पर image का sorry light ray मैं क्या कराया हूँ image मिली light जो है यहाँ पर meet करी जिसके current से हमने क्या देखा कि final image का formation देखो i लिखा है यहाँ पर हो रहा है बात समझ में आ रही है तो आप यह देखेंगे second वाले case में second concave के लिए जो image है concave के लिए जो image है वो देखो कहाँ बन रही है यह distance लेकर कर दी है 30 cm प्लस का 30 cm ठीक है ध्यान रखेंगे अब देखो आप सभी समझते हैं कि convex के लिए image यह बनी लेकिन concave ने क्या करा इस image को यहाँ खिसका दिया मतलब यह जो distance आप देख रहे हो आप यह देखो यह क्या है आप ध्यान से देखना जो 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 i dash इस convex के लिए image है वही i dash इस concave के लिए object है क्या है object है याद रखेंगे यह चीज़ हम समझते हैं यह concave के लिए अब देखें बहुत simple और आसान सा काम है द्यान समझते हैं तो सबसे पहले सबसे पहले हम कहा करते हैं कि convex के लिए v find कर लेते हैं तो formula होता है 1 upon f is equal to 1 upon v minus 1 upon u यहाँ से अगर मैं v की value निकालता हूँ तो v की value आ जाएगी यहाँ से अगर मैं v की value निकालता हूँ तो v की value आ जाएगी solve करने पर इसको u f upon u plus f ठीक है इसको हम solve करते हैं ठीक क्योंकि solve करने थोड़ा आसान हो जाएगा इसको solve करना तो v is equal to u f u की value कितनी है minus 40 f की value 15 है यहाँ पर इसका for convex टिक है u की value minus 40 f की value plus का 15 solve करने पे कितना हो रहा है यह minus का 15.6 600 और यह minus का 25 solve करने पे तो यह v is equal to 24 cm ठीक है तो आप यहाँ पर देखें कि यह जो distance है यह distance कितनी हुई 24 cm अब सोचो 24 cm पूरी distance 14 मतला 14 cm है यह पूरा 24 cm इस 24 में से यह कितना है यह 14 cm है तो बचा हुआ कितना आ गया बचा हुआ आ गया 10 cm तो आप यहाँ पर देखो यह distance जो है यह 10 cm निकल के आई क्या निकल के आई 10 cm ठीक है तो 10 cm क्या है मतलब जहाँ पे image बन रही है convex की वो point concave के लिए object कहलाएगा तो आप यह देखो कि U for concave इस कितना 10 cm कितना बचा 10 cm clear है 24 में से कितना चला गया 24 में से 14 चला गया तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं 24 minus 14 is equal to 10 cm बस यह बद आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है तो लगा दो इस बार for concave for concave के लिए आपको focal length निकालनी है 1 upon f is equal to concave के लिए 1 upon v minus 1 upon u अब देखो 1 upon f यह निकालना है concave के लिए जो image बन रही है वो कहां बन रही है final 30 cm पर right side है minus इसके लिए image कहां बन रही है 10 cm पर कहां बन रही है 10 cm पर ठीक है ठीक चलिए अच्छा एक चीज़ आप यहां पर ध्यान दे सकते हैं यह जी समझ के चलो otherwise sign convention में ज़्याद दमाग लगाने की इसमें ज़रूत नहीं है इतनी बात याद रखना concave है तो negative answer आना चाहिए concave है तो negative answer आना चाहिए 1 upon f is equal to 1 upon LCM लेंगे कितना आएगा 30 आएगा ठीक है अब देखे यहां पर बचा 1 यहां पर बचा minus का 3 तो कितना हो गया minus का 2 by 30 ठीक है एक बार और चेक कर लेते हैं v की value चलो ठीक है plus 30 हो रही है ठीक u की value 10 cm हो रही है तो 30 और NLC में इतना आगया 1 minus 3 minus 2 by 3 30 तो 1 upon F is equal to कितना आगया यह आगया minus का 1 by 15 तो F is equal to आगया minus का 15 cm मतलब concave lens और convex lens दोनों की focal length सेव निकल के आ रही है चलिए आगे बढ़ जाते हैं आप इसका screenshot ले सकते हैं उमीद गरता हूँ यह जो तरहीका है आपको समझ में आया होगा अभी मैं आपको next question भी ले जाता हूँ और इसमें हम समझते हैं किस तरीके से question को solve करना है ठीक है देखो जरा इस question में क्या बताया जा रहा है ध्यान समझेंगे आप मुझे उमीद आपको समझ बारा होगा ठीक है कि रे डियाग्राम कैसे study करना है from the ray diagram जो ray diagram आपको बताया जा रहा है ray diagram shown calculate the focal length of concave lens मतलब इस बार भी आपको इस concave lens की focal length बतानी है तो यहाँ पर जो given है यह given है focal length of convex lens ठीक है देखो यह object रखा हुआ है इस object से light कुछ इस तरीक से जाती है मतलब यह से ऐसे मान के चलो यह object से light रे जा रही है convex lens पर टकराई अब इससे बात है convex lens converge करेगा तो convex lens ने converge करा और आप यहाँ पर देखो कि convex lens converge करता और light की image formation होती यहाँ पर i dash नहीं simple i लिखा हुआ है तो यहाँ पर इमेज फॉर्म होती वह यहाँ पर होती है convex lens ने converge करा और यहाँ पर image का formation होता लेकिन concave lens ने light को फैला दिया और इस बार concave lens ने light को ज़्यादा फैला आया और फैला करके यह जो light जो ऐसे आ रही थी यह ऐसे आ रही थी इनको ऐसे फैला के concave lens ने इनको ऐसे फैला दिया light ऐसे आ रही थी है ना इनको फैला के क्या बना दिया parallel बना दिया तो ज़रा सोचो यहाँ पे समझना जो बच्चा इसका सही आंसर कुछ से दे देगा वो अपनी side से यानि मेरी side से एक topic आ ले बात समझना यह इसका correct answer आपको देना है वीडियो को pause करके थोड़ा सोच के देखो किस तरीके से यह बनेगा dance देखना यह convex के लिए for convex dance समझना convex के लिए जो object distance है वो क्या है यह है minus 60 यहाँ भी मान के चलना lenses thin है यह u की value कितनी है minus 60 अच्छा convex के लिए focal length plus का 20 cm होगा convex के लिए image का बन रहे है नहीं पता तो फिर से निकालो v is equal to uf upon u plus f u की value minus 60 f की value plus का 20 u की value minus 60 f की value plus का 20 minus 1200 divided by minus का 40 आंसर आ जाएगा plus का 30 cm v is equal to plus का 30 cm यह आंसर आ जाएगा अभी ध्यान देना अभी ध्यान देना v is equal to plus का 30 cm आ गया ठीक अब आप यहाँ पर यह समझो अब आप यहाँ पर यह समझो कि अगर मैं इस point की बात करूँ तो यह कितनी दूरी पर है यह 30 cm पर है कितनी दूरी पर है convex lens से यह convex lens की में जाए न तो यह convex lens से convex lens से 30 cm पर है यह तो फिर यह कितना बचेगा concave lens से यह concave lens से यहाँ तक की distance 10 है तो यह कितना बचेगा यह बचेगा 20 cm तो यह जो i dash है यह i dash concave के लिए या simple इसको i कह दूँ तो यह जो i है यह concave के लिए क्या बन रही है यह concave के लिए object के तरह treat हो रही है तो for concave lens concave lens i is acting like object and here u की value कितनी लिए लेंगे इस set जा रहा है plus का 20 तीक है plus का 20 cm तीक अच्छा अब देखो यह light रे parallel हो गई parallel हो गई मतलब image का बन रही है parallel हो गई मतलब image बन रही है we light यहां लेखो since rays become parallel since rays क्योंकि light रे कैसे हो गई rays become parallel अब light रे क्योंकि parallel हो गई तो वी जो final image का बनेगी infinitive बनेगी तो हमें focal length निकालनी है one upon f यह pen का color काफी अच्छा लग रहा है ना one upon f is equal to dance देखो one upon v minus one upon u तो one upon f sorry focal length focal length कितना है बई focal length sorry इसकी तो focal length निकालनी है हमे final image बन रही है infinity पे क्योंकि light रहे parallel हो गई जब light रहे parallel हो जाते हैं light image बनती है infinity पे minus one upon u u की value मुझे पता है 20 minus formula का है one upon f is equal to in one by infinity होता है zero क्या होता है zero तो zero minus one by 20 इसको solve करोगे तो one by f is equal to minus का one by 20 तो f is equal to हो जाएगा minus का 20 centimeter तो इसकी जो focal length आई वो क्या आई इसकी focal length भी क्या आगई minus का 20 centimeter उसकी बस positive थी तो आपको उमीद है इस तरह से जो है यह combination of lens के questions अच्छे से समझ माए होंगे ठीक concept same रहता है इस तरह से combination of lens and mirror भी बन जाता है आप अराम से अब उनको कर पाएंगे अगर आप इस concept को पकड़ पाएं तो ठीक है अभी हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और next topic जो आपको देते हैं वो होता है prism क्या होता है prism को पड़ेंगे ठीक है और इस में से जो कुछ भी important है वो सब कुछ पड़ेंगे कुछ निचूटेगा जैसे कि वो चाहे derivation हो चाहे numerical हो चाहे आपका कोई भी concept जिन पर से question बढ़ते हैं अराम से तसलिय समझे देखो मैं आपसे कह रहा हूँ कि prism क्या होता है तो prism एक ऐसा optical transparent जो है component होता है जिस पर light आती है तो light को disperse कर देता है मतलब ये light को अलग-अलग colors में बिखेर देता है सर ऐसा क्यों होता है ऐसा ये क्यों करता है भला इसको ऐसा करने से क्या मिलता है देखो बड़ी simple सी बात है prism में आप इस तरह से 3D जो कांच का सबस्टेंस देख रहे हो यही prism है अब इसके अंदर दो refracting surface होती है यानि कि दो surface पे light का reflection होता है तो यह light आई अब यहां से तो आई थी देखो आप यह देख रहे हो white color की light अब actual में क्या होता है कि जो white light होती है यह सभी colors का combination है जब सारे colors मिल जाते हैं तो white light जो है बन जाती है अब यह white light जो आ रही है actual में यह देख हमें white रही है लेकिन इसके अंदर सारे colors है कैसे सारे colors अब यह जब light इस surface से टकराती है तो इस surface के यह अंदर भी घुश जाएगी है ना तो जब यह जब यह air में चल रहे है ना तो यह सारे हाथ पकड़ के चल रहे है लेकिन अब इनको medium में जाना है है ना इनके रास्ते में कोई मुसीबत आ गई तो अब क्या होगा यह सारे हाथ छोड़ देंगे एक दूसरे का और जिसकी जितनी स्पीड वो उतनी स्पीड से भागेगा यह ठीक ऐसे मानो यदि आप पहले 10-12 लोग हाथ पकड़के चल रहे थे तेक है साथ लोग मान लेते हैं कोई साथ कलर से ना तो साथ लोग हाथ पकड़के चल रहे थे अब मान के चलो कुत्ता पीचे पड़ गया तो यह सारे के सारे गैरंटी के साथ जो हाथ छोड़के आगे पड़ जाएं जिसकी इतनी स्पीड वो उतनी स्पीड से भागेगा भागो है के नहीं तो बस ऐसी बात है तो यह वाइड लाइट यह साथों के साथ कलर एक साथ थे तेक फिर क्या हुआ फिर ऐसा हुआ कि यह प्रिजम आ गया ब और इसलिए हम देखते हैं कि जिसकी स्पीड जादा आप समझे ना स्पीड जादा है तो लाइट को बैंड करना मुश्किल होता है है ना जो धीमे धीमे आ रहा है उसको पकड़के जल्दी से मोड दिया जाएगा है ना तो आप समझे कि रैट जो लाइट है रैड लाइट हम देखते हैं कि रैड लाइट जो है यह सबसे कम बैंड होती है और रैड लाइट जो है सबसे उपर रहे गई ठीक है फिर उसके बाद हमने देखा कि बाकी कलर जैसे बहुत सारे कलर से हैं जैसे मानके चलो कि वाइलेट कलर की बात करेगा इसकी वाइलेट कलर की अब समझ कारण violet color सबसे आखी में यानि कि सबसे जादा बेंड हो जाता है तिक और सबसे नीचे जा के पहुंचता है तो इसका मतलब है वह color जिसकी speed जादा होगी वह उपर होगा वह जिसकी speed कम होगी वह जादा बेंड होने के कारेंड से नीचे होगा और इस तरह से जो white light थी यह सारे colors में seven colors में disperse हो गई या नहीं बिखर गई और इसी को हम बोलते है dispersion of light ठीक है तो अगर मैं आप से पूछता हूँ कि prism में dispersion of light का cause यानि की कारण क्या है तो आप क्या बोलोगे different speed of light in medium is the cause of dispersion ठीक है बात समझ में आई clear है ठीक तो यह आपका prism हुआ अब जो हम कोई derivation करते हैं जब कोई question करते हैं तो prism में किस तरह से light रहाती है किस तरह से refract होती है किस तरह से deviate होती है किस तरह से light emerge गरती है तो यह सारी चीजों को हम एक ray diagram यानि के prism के diagram के थुरूँ समझते हैं तो आप कैसे diagram मनाना है ठीक है तो यह prism का आप यह front view आप यहां पर देख रहे हैं ठीक है तो सबसे पहला काम हमारे पास है कि हम यहां पर आपको बताते हैं किस तरह से light यहां पर आती है तो सबसे पहले लेट से हमने कहा कि यह हमारे पास एक incident light हुई मानके चलो कि यह incident light कुछ इस तरीके से आती है yellow color से हम इसको दिखा देते हैं यह हमारे पास incident light आई समझना ध्यान से ठीक है अब जिस surface पे टकरा रही है incident light उस surface पे हम क्या इस normal ड्रौज़ा कर देंगे नॉर्मल मतलब 90डीडिवाल Laid A चलो यह बात आपको समझ में आ रही है अच्छा यह normal है कि नईрыटे कर लेते हैं तो यहां पे 90 डिःडिवनन coalition जिस surface से ठ उक रहा है उस surface पे normal ठीक चली ठीक मान लिया अब होता क्या है कि यह light एक्च्वल में ऐसी जाती यह एक्च्वल में ऐसी जाती देखो जरा यह ऐसे आ रही थी तो यह लाइट एक्च्वल में ऐसी ही जाती लेकिन लेकिन यहां पर क्या हुआ कि यहां तो था रेरर मीडियम और यहां आ गया डेंसर मीडियम ठीक है तो अब यह लाइट के पास दो option है क्या सॉरी दोने एक ही option है यह light अब इस medium में आगे ने denser medium में तो denser medium में light हाँ यह light जाती ऐसे जाती ऐसे लेकिन अभी क्या होगा क्या अभी ऐसे जाएगी नहीं अब यह light can bend हो जाएगी towards normal यह क्या है यह normal है हमने इसको नाम दे n1 तो light ऐसे जा रही थी ऐसे जा रही थी लेकर अभी नॉर्मल की और bend हो जाएगी normal का है नीचे तो यह नीचे की और bend हो जाएगी ठीक है चलो तो हम इसको नीचे की और bend कर देते हैं ठीक है तो हमने क्या करा कि यहाँ पर जो इसको नीचे की जाइट बेंड करा और यह लाइट जो है अब सीधे चली गई ठीक है यह बेंड होकर कहां गई सीधे गई ठीक अच्छा इसके बाद आप यह देखिए अब जिस जगह पर यहां पर आकर यह टकरा रही है उस जगह पर भी हम एक नॉर्मल ड्रॉ करते हैं नॉ नॉर्मल कहां जाएगा सरी नॉर्मल जो है कुछ इस तरीके से यहां जाएगा ठीक है देखो जरा यह क्या बना दिया हमने यह नॉर्मल बना दिया है चलों दोनों को यहीं मीट करा देते हैं ठीक यह देखोएं दोनों नॉर्मल है हम इसको नाम दे देते हैं N2 क्या नाम दे देते हैं N2 यानि कि सेकेंड सर्फेस पे नॉर्मल ठीक है अच्छा अब ही देखिए अब यह लाइट जो है यहां पर समझना अब यह लाइट से वापस से रेरर में जाएगी तो रेरर मीडियम यह तो लाइट अवे फ्रॉम नॉर्मल नॉर्मल से दूर भागती है तो आप समझे कि यह यह जा रही थी सीधे लेकिन अब नॉर्मल है उपर तो अब यह नॉर्मल से दूर भागे कि मतलब नीचे की साइड बेंड होगी नीचे की साइड बेंड होगी तो हम इसको कुछ उस तरीके से दिखा देंगे कि यह light जो है यह इस तरह से नीचे की side यह bend हो गई ठीक है तो आप यहाँ पर समझेए कि यहाँ पर हम अलग-अलग नाम दे देते हैं तो देखो जरा यह कौन सी light है यहाँ पर देखें यह कौन सी light है तो हमने का यह तो है sir incident light incident है यह तो ठीक है यह जा रहे देखो यह arrow लगा दिया ठीक अब यह अंदर गुझ गई अच्छा पहले incident ray और normal के बीच में कौन सा angle होता है angle of incident ठीक है चलिए अब यह द्यान से देखना यह normal है यह क्या है यह normal है यह क्या है यह normal ही तो है यह क्या है normal ही तो है सर नार्मल ही तो है तो normal और यह refracted अब देखो यह अंदर घुझ गई तो अंदर घुझ गई लाइन मतब रिफरेटेट Эट रिफरेक्टेट रेह कौनसी? रिफरेक्टेट रेए तो रिफ्रेटेट रे तो रिफरेक्टेट रेह और normal के बीच का angle कहला आएगा angle of reflection लेकिन यहाँ पे दो नॉर्मल है तो यह पहला वाला angle of reflection ठीक है यह light ray आगे जा रही है अब second surface की बात करते हैं तो second surface पे normal यह है और second surface के लिए हम भी देखें यह normal और यह refracted ray तो यह गया angle of reflection ठीक है चलिए नाओ अभी देखो यह यह वाली ray क्या है यह वाली ray कहलाती है यह बाहर जो निकल रही है वापस से मीडियम में तो यह वाली ray कहलाती है emergent ray क्या कहलाती है emergent ray ठीक है emergent ray कहलाती है तो देखो यह normal और यह emergent ray ठीक है तो यह कहलाएगा angle of emergence क्या कहलाएगा angle of emergence अच्छा यहां पर याद रखिए for small prism small prism के लिए हमेशा यह condition होगी हमेशा small prism के लिए क्या condition होगी यह angle of emergence है यह मेशा angle of incidence के बराबर होगा always ठीक है याद रखेंगे now अभी समझते है द्यान से समझे तो यह light रे का एरो हमने ऐसे लगाया और इस light रे का एरो हमने इस तरीके से लगा दिया यह merge अच्छा आप यहां पर एक चीज़ देखो कि light actual में initially ऐसे जा रही थी ऐसे जा रही थी light actual में ऐसे जा रही है ऐसे जा रही है ठीक है मतलब ऐसे जाती लेकिन finally क्या हुआ finally ऐसे गई तो आप देखो light actual में ऐसे जाती लेकिन finally finally वो ऐसे बैंड हो गई तो आप यह देख रहो यह वाला angle यह वाला angle कहलाता है angle of deviation यानि कि वो जा रही थी सर जा रही थी ऐसे ठीक लेकिन चली गई ऐसे तो यह इतना deviate कर गई क्या कर गई पात से यानि रास्ते से बटक गई तो इस angle को हम बोलते है angle of deviation क्या बोलते है angle of deviation चलो मैं इसको यहां पर इस तरीके से बता देता हूँ यह वाला जो angle है इस angle को हमने कहा angle of deviation और इसको हमने कहा डेल्टा ठीक यहां पर आप यह देख रहे हैं इसको हम कहते हैं angle of prism का कहते हैं angle of prism ठीक है ना यह बाद आपको समझ में आई अच्छा यह 90 डिग्री बन रहा है यह normal है ठीक है हमने आपको यह बता दिया अच्छा अगर हम ऊपर वाले कुछ angles की बात करें द्यान से देखना अगर यह वाला यह normal और यह इंस देखो यह incident ray यह incident ray incident ray incident ray incident ray यह पूरी incident ray यह तो आप यहां यह incident ray और normal के बीच में अंगल i है तो incident ray और normal के बीच में यहाँ पे भी अंगल i होगा पीछे को दिखा दिये मैंने आप यहाँ पे दिखा सकते हो तो अब यह total i है तो उपर वाला क्या बचा i-r1 क्या बचा i-r1 अच्छे बच्चों की तरह दिमाग लगा के पढ़ो जड़ा यह i- क्या बचेगा r1 बचेगा तो यहाँ पे लिख लो i-r1 छोटा है कम दिखाई पढ़ रहा होगा लेकिन इसको थोड़ा सा समझ लेना क्या लेका है मैंने बोल दे रहा हूँ i-r1 इसी बरकार से यह e है तो मैं इसको बोल सकता हूँ e-r2 को की e अगर यह पूरा e तो पर यह वाला पूरा e बात समझ में आ रही है तो बचा हुआ क्या हो गया उपर से e-r2 यह वाला एंगल कितना है यह वाला एंगल नाम दे देते हैं let's say आइन प्यक्त हो गया q यह hashtag टिक है नाम हम ऐसे देतेंगे जैसे हमने derivation में दिया होगा यह Worlds d pqr और यह हो गई इस और यह यह नाम दे देते के T clear है तो यह हमारे इस तरीके से रहे डाइगराम बनाते हैं प्रिज्म का उम्मिद गरता हूं कि सबकों चच्छे से आपको समझ में आ रहा होगा clear है चलो आगे बढ़ते हैं यहां पर जो है एक important formula होता है इसको हम बोलते है formula for angle of deviation मतलब यदी को इस तरीके से हमने देखा कि deviate करती है deviate करती है incident ray ऐसे है emergent ray ऐसे है तो यह जो एंगल बन रहा है this is called angle of deviation तो एंगल of deviation कितना होगा इसके लिए हम जो है formula डिराइग करने वाले हैं तो इसके लिए हमें क्या है कुछ ध्यान रखना पड़ाएगा कि कौन-कौन से एक quadrilateral में work करना है तो सबसे पहले हमने क्या करा यहां पर आप देख रहा हो ए पी आर क्यू इस एपी आर क्यू और क्यू इस तरीके से अब आप ध्यान से देखना यह देख रहा हो यह पी से लेकर के यह वाली लाइन यह अंगल 90 डिग्री बन रहा है यह वाले अंगल ना पता नहीं है तो आप देखो किसी quadrilateral में जो सम होता है सभी अंगल का वह 360 डिग्री होता है तो इसी प्रकार से हमने इसमें भी देखा इसमें भी हमने समझा कि ऊपर वाला एंगल यह यह वाला एंगल 90 डिग्री है 90 यह वाला एंगल हमें आर हमें नहीं पता तो हम लिख द प्लस यह वाला एंगल फिर से कितना है 90 है तो में लिख दिए 90 सब मिला कितना हो गया 360 डिग्री तो यहां से आप देखो कि इस एंगल पी आर क्यू की जो वैल्यू हमने निकाली वो कितनी निकाली यह 90 एंटी 180 सर जागा तो 180 बचेगा और यहां पर आ गया 180 माइनस ए ठीक अच्छा एक मुनत क्यों ऻटाना है इसको आप यहां पर छोटा वाला ट्रैंगल हैंगल देख रहे हो्किया बियांट से देखेओ ये वाला इस टाइंगल के अंदर पी आर क्यू के अंदर आप यह देखिये कि कितने अंगल है एक एंगल आर यह है दूसरा PRQ है तूसरा R2 है एक ट्राइंगल के अंदर सबका सम कितना होता है 180 डिगरी तो एंगल R1 प्लस एंगल PRQ प्लस R2 यह सबका मिला के 180 बचा है अच्छा PRQ की वैल्यू हमने क्या लिखी थी 180 माइनस A यहां से निकाली तो वह समने वो पुट कर दी ठीक यहां से 180 से 180 कट जाएगा तो और यह R1 माइनस A प्लस R2 तो R1 प्लस R2 की वैल्यू क्या आ गई A इसको हमने बोला second equation क्या बोला second equation अब उपर वाले इस equation में उपर वाले triangle में हम वर्क करेंगे ठीक है चलिए तो next हम देखते हैं यहां पे तो यहां पे आप भी देखें कि यहां पर समझो कौन से triangle में वर्क कर रहे हैं इस angle इस triangle PSQ के अंदर किस के अंदर PSQ के अंदर तो आप समझे इस से पहले जो हमने reflection formula करा था तो हमेशा रखो बाहर वाला is equal to sum of अंदर वाला मतलब बाहर वाले triangle का sum अगर मान के चलो x है तो x is equal to अंदर वाले triangle का sum ठीक है समझो हमेशा triangles का rule क्या होता है कि बाहर वाला जो angle है वो अंदर वाले दोनों angle के बराबर होगा बस इतनी से बात है तो उपर वाले triangle आप psq में work कर रहे है psq इस वाले triangle में ठीक है psq में हम work कर रहे है इसमें उपर वाले triangle psq में हम work कर रहे है तो द्यान से देखिए इस psq में आप यह देखे है तो इसमें फिर से तीन triangle है तो तीन उसे थीन या और वाले यहां पर यह देखिए बाहर वाला येंगल कौन ईंगल? तो दोनो अंदर वाले अंगल का सभी देखाए और अंदर वाले. एंगल कितना है इसमें I-R1 और यहां पे E-R2 यह बताया था आपको तो I-R1 plus E-R2 अच्छा यहां पे हमने R1 R2 को अलग कर दिया और I और E को अलग कर दिया तो I plus E minus R1 plus R2 पिछले ही स्लाइड पे हमने R1 plus R2 की वैल्यू को क्या निकाला था A निकाला था क्या निकाला था A तो हमने का कर रखा कि इस R1 plus R2 की वैल्यू को हमने A लिख दिया तो I plus E minus A यही क्या बन गया यही आप देखो दोनों के बीच में जैसे कभी रिलेशन की ज़रूद पड़ जाए तो यह बन गया आपके पास otherwise आप याद रखें कि जो फाइनल जो रिलेशन हमारे सामने बन रहा है वो यह है deviation कितना होगा दोनों incident angle और emergent angle में से angle of prism अगर आप घटा देंगे तो हमें total deviation जो है light ray का मिल जाएगा clear है चलिए यह बहुत important derivation है और इससे जादा कई गोना जादा important है अभी जो हम पढ़ने वाले हैं यहाँ पर क्या लिखा जा रहा है question दिया गया है काफी important question है relation between refractive index and angle of minimum deviation यहाँ पर आप यह देखो एक चीज़ हमें शयाद रखो thin prism जब भी होता है तो minimum deviation केस बनेगा तो कभी भी जब minimum deviation की बात करी जाए मतलब जैसे angle of deviation आप समझते हो तो जब angle of deviation minimum होगा यानि की incident ray की direction और emergent ray की direction जब कम से कम होगी तो ऐसे case में आपको याद रखना है के angle of incidence हमेशा बराबर होगा angle of emergence के r1 और r2 जो दोनों angle of reflection है ये दोनों angle of reflection है ये दोनों बराबर होंगे और आपने यहाँ पर इनकी equation पड़ी है अभी देखो r1 प्लस r2 is equal to a होता है अगर ये दोनों बराबर हो गए तो r प्लस r is equal to a बनेंगे और इस हिसाब से 2r is equal to a बनेंगे और जरुद पढ़ने पर हम r की value को then a by 2 put कर सकते हैं है यह आप याप याद रखिंग बजतनी से बात है तो just अभी अभी हमने यह देखा था अभी अभी हमने यह देखा था के i plus e minus r1 plus r2 is equal to delta होता है अगर आप चीजों को आसान रखना चाहते हैं तो अभी हमने यह देखा था एक मिनट सॉरी हमने यह अभी solve करा था कि i plus e minus a minus a is equal to delta होता है होता है बात समझता है यह अभी मैंने derive करा है just 2 मिनट पहले तो आप यह देखो जब normal deviation है तो हमने यह लेखा लेकिन जब deviation minimum हो गई जब deviation minimum हो गई तो angle of emergence angle of incidence के बराबर हो गया यहां तक की जो a है जो a है वो किसके बराबर हो गया 2r के बराबर हो गया 2r के बराबर हो गया तो आप यहां पर समझें कि i plus i क्या होता है 2i minus यह क्या होगा 2r और देखो ये normal deviation ये minimum deviation minimum deviation वाले case में ये e जो है i के बराबर हो गया तो आप यहाँ पर देखें कि 2i-2r की जगह हम का लिख सकते हैं अरे भाई साब वैसे लिखने की जरौती नहीं है आपको लेकिन फिर भी अपने a लिख रखा है ना तो यहाँ पर ये लिखने की जरौत नहीं है तो direct आप a से ही काम चलाएं तो यहाँ पर जो final formula बन रहा है वो ये बन रहा है i का formula क्या बना i का formula कुछ ये बन जाएगा del minimum plus a और ये कुछ इतना बन गया तो i का formula क्या बना del minimum plus a by 2 अच्छा अब r की जरौत पढ़ेगी हमें क्योंकि देखो refractive index का formula तो क्या होता है sin i upon sin r sin i की value मुझे पता पढ़ गए plus sin r की value क्या है तो ये हमने निकाल रखा है r की value a by 2 वो यहाँ पर हम यूज़ कर लेंगे तो refractive index of prism का जो formula है वो simple सा ये बन गया sin i upon sin r से i की value हमने ये निकाली r की value हमने ये निकाली तो इस तरीके से आप ऐसे कर सकते हैं तो आप यहाँ पर ये भी लिख सकते हैं we know that आप क्या लिख सकते हो we know that we know that deviation in prism deviation in prism ठीक है और इसके बाद जो है आप इस वाली line को जो है इसके अंदर लिख दें telegram पे जाकर के मैं जब इसको send करूंगा तो पूरा proper जैसे लिखना चाहिए आपको exam में वैसे लिख दूंगा clear है तो यह हमने एक important जो for derivation है वो करा इसमें refractive index of prism कैसे निकाला जाता है refractive index of prism निकालने के लिए sine i upon sine i की ज़रोद होती है इसके रिए हमें i हमने निकाला कुछ इस परकार से r हमने निकाला कुछ इस परकार से और अपना काम हो जाएगा तो यह जो relation है किसका है या कहूं कि derivation किसका है refractive index of prism का यहाँ पर यह refractive index है यह angle of minimum deviation है clear है तो अभी देखिए जरा आप यहाँ पर अभी क्या होता है कि angle of deviation इसमें आपको अलग अलग चीजों के ज़रूद पढ़ती है वो जो फॉर्मूल हमने लिखा वो काफी important था लेकिन यह भी आप यहाँ पर देख लो angle of deviation को यानि की delta को ठीक है हम refractive index के form में किस तरीके से लिखते हैं यह भी हम बता देते हैं direct अगर कोई question आ जाए तो छोटा नहीं है साइन डेल्टा minimum प्लस ए अपॉन टू यह फॉर्मूला होता है अभी हम निकाला है जब angle बहुत छोटा होता है जब angle जैसे small prism की बात करी जा रही है तो जब angle बहुत छोटा है तो हम sin theta को sin angle approximation से theta मानते हैं क्या मानते हैं theta तो यह जो अगर छोटे prism की बात कर रहे हैं तो सभी angle आई और जो है यह बराबर है इसी परकार से sin theta बराबर होता है theta के तो अगर sin theta लेखा है तो उसके theta लेख सकते हैं तो यह लेखा है sin del minimum प्लस a by 2 तो आप इसमें sin यह sin है और यह theta है तो सिर्फ आपने कह बचने दिये theta और रीचे भी कह बचने दिये theta है sin sin cancel नहीं हुआ है बस यहाँ पर sin angle approximation लगा है जो यह कहता है कि अगर बहुत छोटा angle है तो theta को आप 10 theta मान सकते हैं हाँ और अगर sin theta लखाया तो आप इसको theta मान सकते हैं ठीक तो formula आपके बास कुछ यह बन गया अब यह a by 2 उपर जाएगा तो 2 by a बन जाएगा ठीक है इसके अलावा आप यह देखें 2 by a बनेगा तो 2 से 2 कटेगा तो final जो refractive index का formula यह बन रहा है a को cross multiply कराया तो file formula यह बन गया गया तो mu minus 1 is equal to del minimum अगर हम बात करें यहाँ पर एक important graph की तो आप यहाँ पर देखें कि इस side क्या लेखा है angle of deviation जिसको हम delta से represent करते हैं और this side angle of incidence तो आप यह देखो कि deviation जान से समझो यह क्या है इस side क्या है deviation तो अगर आप नीचे आ रहे हो नीचे आ रहे हो नीचे आ रहे हो नीचे आ गया तो नीचे आ रहे हो उसका मतलब deviation कम हो रही है क्या कम हो रही है deviation ठीक है क्या कम हो रही है deviation ठीक और उपर जा रहे हो तो deviation बढ़ रही है ठीक तो आप यह देखो कि इस जगह पे इस जगह पे minimum deviation है minimum deviation तो minimum deviation वाले case में यह जो angle of incidence या angle of emergence के बराबर होता है यह graph अमें यह बताने की कोशिश कर रहा है क्या है वो तो कोशिश कर रहा है लेकिन आपको समझ में आ रहा है कि नहीं यह आप मुझे जरूर से comment section में बताना नेक्स देखिए जरा नेक्स में मिल रहा है angular dispersion अब angular dispersion में क्या दिया हुआ है समझो जरा actual में क्या होता है जिसे मान के चलो यह मेरे पास एक prism है ठीक है डैन समझना यह मेरे पास एक prism है अब इस पर आई white light क्या आई white light अब यह white light जो है इस तरीके से यह refractory तो अलग- dispersion क्या होता है यह में बताता है कि वॉयलेट और red यह extreme color कहलाते हैं बिलकुल end वाले एक red color है जो upper end पे और वॉयलेट जो bottom end पे ठीक है तो यह जो extreme color साब देख रहे हैं इनके बीच में कितनी angular separation है इसको हम बोलते हैं angular dispersion जैसे कि यह incident ray है अब यह incident ray को जिस तरीके जा रही अब दोनों के बीच में separation बताने के लिए किसी को तो हम एक reference मानना पड़ेगा तो हमने का यह जो आप यह लाइट देख रहे हैं यह क्या है यह red light का deviation है क्या है red light का deviation और यह जो आप देख रहे हैं यह क्या है यह वॉयलेट लाइड कलर का डेवियेशन है इसका वॉयलेट का हाँ तो हम यहाँ पर जो एंगुलर डिसपर्जन जो देखते हैं इन दोनों का क्या है डिफ्रेंज आए ठीक है दोनों के बीच की सेपरेशन तो हमने कहाँ डेल्टा भी माइनस डेल्टा आर तो आप बी की वैल्यू क्या रखेगी डेल्टा की देखो अभी आपने जस्त निकाली है क्या निकाली वैल्यू म्यू माइनस वन ए इस एक्वल डेल मिनिमम यानिकी डेल्टा ठीक है देखो तो यह वैल्यू हमने निकाली है थिन प्रिजम के लिए बात कर रहे हैं मिनिमम डेविश into one, यह angular dispersion होता है, तो अगर आप से पूछा जाए, angular dispersion कैसे निकालना है दो color के बीच में, तो आप इस तरीके से कोई भी दो color के बीच में निकाल सकते हैं, हाला कि angular dispersion बीच के बीच का angular separation होता है, हाँ और इसको measure करने के लिए ऐसे नहीं बताते हैं है ना इसको बिलकुल angle of deviation के term में बतायाता है कि violet actual में कितना deviate करा red कितना deviate करा तो next जो होता है आपके पास वो होता dispersive power dispersive power का मतलब है कि actual में prism जो है कितना उसको किसी भी light को disperse करा सबता है तो आप यहाँ पर समझे कि इसको हम mean color से बताते हैं जैसे कि dispersive power का it is the ability of prism to cause dispersion it is the ratio of angular dispersion to the mean deviation आप यह prism देखो prism में यहाँ पर यह एक तो जो है red light है एक violet light है और एक यहाँ पर yellow light है yellow light को आप कहते है mean light क्या कहते हो इसको आप कहते हो mean light तो आप यह समझे angular dispersion अब आप समझ गए del v minus del r upon mean deviation mean deviation में आपकी yellow light आजाएगी तो आप यहाँ पर समझे कि इनका आप जो ratio निकालते हैं यानि कि angular dispersion mu minus mu r और यहाँ पर जो आप भी देख रहे है mean deviation मतलब बीच वाली light का जो deviation कितना हो रहा है उसी को आपने बोला dispersive power ठीक है तो इस तरह के पॉर्मूला बनाके यह final formula आपके पास बन जाता है ठीक है तो इसके बाद जो है का ही example नहीं है यह combined effect है किसका total internal reflection reflection and dispersion of light का अभी किस तरह से rainbow formation होता है इसको हम समझते हैं तो सबसे पहले क्या होता है कि हमारे पास rainbow formation के लिए यानि कि rainbow बनने के लिए दो necessary बात है क्या कि पहले तो जो rain जिस साइड हो रही हो यानि कि बारिज जिस साइड हो water droplet जिस साइड हो वो sunlight की just opposite direction में होना चाहिए let's say अगर sun जो है यह west में है ठीक है तो जो बारिश बगरा जो हो रही हो वो east में हो रही हो ठीक है यह क्या है यह rain drop है rain drop मतब sunlight और यह rain drop यह just एक दूसरी का opposite होना जिए और जो व्यक्ति जो उसको देख रहा है न वो sun की साइड उसकी back होना चाहिए otherwise वो उसको नहीं देख पाएगा नहीं observe पाएगा ठीक है अभी होता क्या है आप सभी लोग समझदार बच्चे हैं आप इसको समझते हैं कि देखो actual में जैसे मान के चलो यह sunlight है समझना sunlight है sunlight में सारे color है अभी होता क्या है कि जब light इस तरीके से किसी droplet में enter करती है तो यह light ray सबसे पहली बार इस surface के अंदर गुसेगी यानिकी reflection होगा क्या होगा reflection अभी light इस तरीके से एंटर करी अभी होता क्या है कि जब यह light रिफ्रेट करके दूसरी surface से इसके टकराईगी inner surface से तो अभी जब यह दूसरी surface से टकराईगी और अगर यह angle critical angle से बढ़ा हो गया अगर यह angle किससे बढ़ा हो गया critical angle से मतलब 48 degree अपरॉक्स इससे बढ़ा हो गया यह वाले case में चलो मैं angle की बादा भी छोड़ देता हूं अगर यह angle critical angle से बढ़ा हो गया तो यह light आर पार जाए बिना यह का करेगी यह वापस इसी medium में reflect कर जाएगी ठीक है और यह फिर बाहर निकल जाएगी कुछ इस तरीके से तो यहाँ पर आप क्या द अगली मतलब फिरसे reflection और एक बार total internal reflection हुआ तो जब किसी rainbow में जब किसी water droplet में दो बार reflection और एक बार total internal reflection होता है तो ऐसे case में जो rainbow बनता है उसकों बोलते हैं primary rainbow क्या बोलते हैं primary rainbow primary rainbow में red color top पर होता है red color top पर होता है और violet color bottom पर होता है ठीक है ध्यान देना अभी आपको एक और जीद समझनी है मैंना अब का पता है सर यह actual में rainbow अचानक से कैसे बन गया देखो मैं फिर से बता रहा हूं white light जब आती है तो होता क्या है तो होता यूं है कि white light जब reflection होगा white light का है ना medium चिंजनों से यह अलग-अलग seven colors में यह disperse हो जाएगी यानिकी बिखर जाएगी अलग-अलग colors में बिखर जाएगी और जब यह color बाहर निकलेंगे तो भाई हमें rainbow के form में दिखाई देंगे अच्छा primary rainbow में क्या है कि जो red light आप देख रहे है देखो red light जो है यह 42 degree पर आती है और जो violet light है यह 40 degree पर आती है अब जो color हमें दिखाई पड़ते हैं वो सिर्फ एक droplet के current दिखाई नहीं पड़ते हैं जो observer यहाँ पर जो आप observer देख रहे हैं Let's Show हमारे पास दो drop है यह drop है one और यह drop है two तो हम क्या देखते हैं ? Let's say drop one से red color observer की आख में गया और drop two सरी जो की नीचे है तो उसका violet बाकी जो कलर से उनका लेवल ऑब्जरवर की आंख से या तो नीचे होगा या उपर होगा तो ऐसे केस में हमें देखने हो क्या मिल रहा है रैड कलर उपर और जो है वालेट कलर नीचे तो आप यहां पर देखें कैसा रेंबो प्राइमरी रेंबो कहलाता है ठीक है और यहां उपर जो आप एंगल देखेंगे एंगल का जो डिफरेंस होगा जिसको मैं क्या बोलूंगा एंगुलर डिसपर्जन में इसको कह सकता हूं तो एंगल का जो डिफरेंस होगा एंगल बिट्वीन रैड एंड वॉयलेट कितना है यह थ्री डिग्री है कितना है थ्री डिग्र तो सेकेंडरी रिंबो में आप क्या देख रहे हैं let's say यहां से LIGHT इस तरीके से आती हैं मान के चलना अब यह अलग अगल पर आएगी तो अलग अगल पर जाएगी अब अलग अलग तरीकी से यस से अंदर एंटर लो काईगी इस बार जा जो है critical angle एक बार जो है critical angle से ज़्यादा बने दूसरी बार यह बन जाए है ना तो यहां पर हमने देखा कि light इस तरह के sunlight आई यह देखो एक बार अंदर गुसि यानि कि एक बार reflection टकराई critical angle से ज़्यादा बना तो टोटाल इंटरे रेफ्लेक्शन फिर टकराई critical angle से कम बना इस बार तो ये बाहर निकल गई तो हमने क्या देखा कि यहां पर क्या हुआ कि दो बार दो बार reflection हुआ प्लस दो बार ही total internal reflection हुआ तो ऐसे case में हमने क्या देखा ऐसे case में हमने देखा कि जो rainbow जो बन रहा है इसको हमने बोला secondary rainbow ठीक है और यहां पर देखिए जरा secondary rainbow में violet on top violet color किस पर होता है violet on top comma red on bottom red on bottom red color bottom पर होता है और यहां पर जो angle का difference होता है यह कितने degree होता है आप देखे रहा है red यह उपर है violet नीचे है यहां पर जो angle difference जो होता है angular dispersant जिसको हों कह सकते हैं कितने degree होता है यह होता है three degree ठीक है तो यह हो गया rainbow का formation अब यह एकदम conceptual question है मैं उम्मिद गरता हूँ कि आपको यहां पर यह समझ माया होगा अब इसके बाद हमें कुछ numericals कर लेने चाहिए और इसके बाद chapter जो होगा यह finish हो जाएगा ठीक है आप इसका screenshot ले ले अभी बागी telegram पे notes आपको मिल जाएंगे अभी आपको एक question दिया जा रहा है इस question में क्या लिखा है यहां पर आपको इस टेबल में उपर angle of incidence की values दी गई है और नीचे दी गई है angle of deviation आपको पदा पढ़ रहा है कि जब इतने degree पर light incident करेगी प्रिस्म पर तो इतना 60 degree angle of deviation होगा अगर light 30 degree पर 38 degree पर incident करती है तो deviation angle 50 degree हो जाएगा ठीक तो आपसे पूछ रहा है for what value of angle of incidence मतलब किस value पर कितने angle of incidence पर angle of emergence is likely to be angle of incidence कितनी emergence value पर angle of कितने incidence angle पर angle of emergence और angle of incidence यह बराबर हो सकते हैं इसमें यह नहीं का कि is equal to इसमें का is likely to be मतलब इनकी possibility है हाँ इन में से कितने degree पर तो आप समझे कि आप से पूछ रहा है कि इससे मिलती जुलती इससे मिलती जुलती condition आपको बतानी है तो आप यह बताओ आपने क्या पढ़ा है इससे अपर देखो यहां पर देखो सबसे कम सबसे कम deviation कौन सा है minimum deviation 40 degree तो 40 degree यानि की 52 degree angle of incidence पर 40 degree deviation मतलब minimum deviation है तो minimum deviation कितने angle of incidence पर है तो first वाले का जो answer हो जाएगा वो क्या हो जाएगा I should be equal to 52 degree इसमें यह नहीं का exact equal होगा इसमें का इन में से कौन सा angle ऐसा है जब angle of incidence और angle of emergence एक दूसरे के just बराबर हो सकते हैं इसमें just equal to exactly equal to likely to be इनकी possibility है तो अगर हम इसको solve कर लें कि angle of emergence कितना निकल किया आ जाएगा तो देखो मैं आपको बता देता हूँ डेल प्लस A is equal to I plus E यह relation मुने पढ़ा है यह नहीं पढ़ा तो आपने यह तो पढ़ा है डेल्टा is equal to I plus E minus A डेल्टा का है minimum angle of deviation तो आप यह 40 degree मान लो जब 40 degree होगा I plus E तो हमें पता है कितना डिग्री है फिफ्टी डिग्री फिफ्टी टू डिग्री प्लस E की वैल्यू नहीं पता angle of prism जो नॉर्मल एक्विलेटरल प्रिज्म होता है इसमें angle of prism 60 degree मान जाता है 60 degree तो यह कितना निकल के आ गया आप इसको देखें 60 रुचालिस सो ठीक है माइनस फिफ्टी टू E तो E is equal to आपका आ गया 48 degree मतलब यह exact equal to नहीं है उसने पूछा कि इन में से कितने angle पर सर आपने तो कहा था minimum deviation पर exact equal होते है I और E हाँ बिलकुल होते है लेकिन हमें जो option दियेगा है इन में से बस यह वाले angle of deviation पर हमें जो I और E लगबग लगबग इतने ही इस से अदा और जो है इन कम difference पर मिलेंगे आपको ठीक है बत समझ मारी है अगर आप इन में से कोई और angle ले लेंगे ना तो हम देखेंगे कि I कुछ और है और E की value उससे बहुत दूर भाग रही है अच्छा इसके लिए second part में करा है कि draw a ray diagram showing the passage of light ray आपको एक ray diagram मनाना है जो इनकी deviation को मतलब इस तरीक से बता सके कि इसके हिसाब चापने ऐसे diagram मना है तो यह जो deviation angle कितना बता जा रहा है यहाँ पर 40 degree है ठीक है नॉर्मल इस surface पर नॉर्मल ऐसे जाएगी तो यह वाल एंगल कितना है emergence angle 48 degree ठीक यह नॉर्मल है ठीक यहाँ पर यह सिव दिखाया जाएगा और यह वाल एंगल कितना दिखाना है 52 degree ठीक है बात समझे बाई तो यह आपके second part का answer हो गया अच्छा next question में आपको क्या दिया जा रहा है ध्यान से समझ लेते हैं जरा तो देखो देखे अभी जो question आपको मिल रहा है काफी important या कहूं अच्छा question है यह पूछे मैं आपको जितने भी questions मैंने करा हैं यह आपके previous years में पूछे गए question है ठीक है तो आप इनको अच्छे समझेंगे पढ़ेंगे प्रिजम में से question पूछे गए पिछला वाला भी ये वाला भी और अगला वाला भी question पूछा गया है देखो इस question में क्या कहा जा रहा है कि हमारे पास एक prism है हमारे पास क्या है एक prism है ठीक है तो prism हम बना लेते हैं ये prism हम बना लेते हैं ठीक है ये एक prism है और यहाँ पर क्या दिया जा रहा है कि ये वाला जो एंगल है ये 45 degree है यहाँ पर तीन light ray आती है ये blue है green है और ये red है blue, green और ये red ये अलग-अलग इस triangle की sides होगा यानि prism की t, q और ये r ये तीनो light ray इस तरीके से आ रही है एक दूसरे के parallel है और आकर के इस से टकराती है अब इसमें से पूछ रहा है कि इन तीनो light ray में से तीनो के refractive index ये ये और ये दिये हुए है ठीक है तो ये तीनो light ray में से कौनसी light ray emerge कर जाएगी या एक से ज़्यादा light ray भी emerge कर सकते है emerge करने मतलब अंदर गुसेगी अंदर जाएगी फिर बाहर निकल जाएगी देखो दो केसे बनते हैं या तो light reflect कर जाएगी या reflect कर जाएगी ठीक है अब देखे reflection में दो किस होते है एक तो normal reflection होता है rarer to denser वाला और एक होता denser to rarer वाला reflection उसको हम बोलते हैं total literal reflection वो का बोलता है देखो ज़रा सबसे पहले सारा खेल ना सारा खेल है इस वाले face का light आईगी और इस वाले face से या तो टकरा के लौट जाईगी या आरपार चली जाईगी जिसको हम बोलते है emerge करना तो बूछ रहा है कौन सी light के साथ ऐसा होने वाला है देखे ज़रा सबसे पहले let's say ये light आई तो ये light जो इस वाली surface पे इस वाली surface पे जब light टकराईगी तो क्या हवा में से आ रही है नहीं इस वाली surface पे जब light टकराईगी तो पहले denser medium glass के अंदर travel कर गई तो आ रही है ये बाद आपको समझने glass के अंदर travel कर कर के आ रही है तो light denser to error medium जा रही है तो इस बार दो किसे या तो light réflect हो जाएगी या total internal reflection हो जाएगा इसका अब total internal reflection कब होता है तो याद रखिए जब angle of incidence critical angle से बढ़ा होता है तो ऐसे के इसमें light मतलब जब incident angle critical angle से ज़़्दा बढ़ा हो तो ऐसे के इसमें light टकराके जञाए लॉट जाती है तोटल इंटर्ल रेफ्लेक्शन हो जाता है देंसर डूरर मीडियम में लाइट जानी चाहिए तो इसके लिए हमें जरूरी है कि हमें critical angle पता हो हर color की light के लिए तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि अगर मैं critical angle निकालने की बात करूं तो देखो critical angle निकालने के लिए formula हमारे पास है sin i is equal to 1 upon mu तो अलग-अलग color के लिए हमने critical angle निकाले formula sin i is equal to 1 upon mu तो red के लिए जो mu दिया है वो 1.39 है तो यहां cancel करने के पास answer आता है 0.719 calculation जादा हो रही थी इसलिए मैंने यह calculation पहले से लिख लिए है तो अब 0.707 यह value होती है 45 degree के 0.719 है यह value निकल के आई 46 degree के तो red color के लिए जो critical angle आया है यह 46 degree आया तो अब है ग्रीन color के लिए critical angle 44 degree आया similarly इसके लिए critical angle 43 degree निकल के आया blue के लिए ठेक तो अभी आप यह देखिए कि यहां पे हमें सबके critical angle तो पता पड़ गए अब हम यह देखते हैं कि सभी light ray कितने degree पर incident करी है तो देखो आप जानते हैं यह angle कितने degree बन रहा है यह angle बन रहा है 45 degree तेक अब अगर कोई light इस तरीके से आती है तो यह corresponding angle यह भी तो 45 degree रहेगा ठीक है चलो ठीक देखो अगर मैं incident angle अब देखो यह पर अगर मैं एक normal draw करता हूँ क्या draw करता हूँ normal तो angle of incidence मुझे बताना है तो यह normal और incident रही है इन दोनों के बीच का angle कितना हुआ 45 degree अब यह light क्या करेगी तो इसका मतलब हम यह पता पड़ गया ना 45 degree पर आ रही है सभी light ray यह 45 degree पर आ रही है यह क्या है इस surface पर normal है यह सभी light ray 45 degree पर यह incident हो रही है तो यह angle 45 नॉर्मल बनाया यह 90 degree है यह 90 degree हुआ normal तो दर सर्फिस को 90 degree सर्फिस से तो यह अगर पूरे 90 पर यह 45 तो यह 45 बचेगा ठीक है ध्यान समझें ध्यान से समझें देखो तो अभी देखिए जरा तो हमने क्या पाया कि जब जब angle of incidence critical angle से बढ़ा है तो light total internal reflection उसमें होगा तो यहाँ पर देखो यह angle of incidence यहाँ पर critical angle से बढ़ा है green light में तो green light क्या कर जाएगी तो green light जो होगी यह तकरा के लौट जाएगी कितने डिग्री पे वह जितने डिग्री पर आई थी उतने डिग्री पर यह लौट जाएगी तिक है इसी तरह अभी देखे तो अब सिर्फ red वाला केस ऐसा बच रहा है कि red light वाले केस में critical angle 46 डिग्री है ठीक है और आ रही यह light 45 डिग्री पे मतलब critical angle से छोटा अगर angle बनता है तो light का total इंटर reflection नहीं होता और यह light आर पार इस तरह से normal से दूर भागती हुई चली जाएगी बताओ इसका मतलब यह हुआ कि red light क्या कर जाएगी यह इमर्ज कर जाएगी यह red light क्या कर जाएगी इमर्ज कर जाएगी इमर्ज कर जाएगी ठीक है तो यहां पर जो correct answer है वो red हो जाएगा clear है बात समझ में आ रही है उमीद करूंगा आपको इस सब clear हो रहा होगा ठीक है चलिए आगे बढ़ जाते हैं और एक question और देखते है इसमें बढ़ी आसा आपने इतना कर रहा है इसको और थोड़ा सा समझें देखो यहां पर क्या दिया है array of light incident on an on an equilateral glass prism mu g is equal to root 3 moves parallel to the baseline prism inside it ठीक है देखो यहां पर condition यह है कि let's say यह मेरे पास एक equilateral prism है कैसा है equilateral prism पिछला वाला case आपने देखा था कि prism में angle बन रहा था 45 degree यह वाला जो equilateral prism है उसमें angle केतना होगा angle of prism 60 degree होगा ठीक है inside prism जो light ray है यह parallel move कर रहा है यह baseline के मतलब इस तरीके से यह यह वाले case बन रहा है ठीक है और यहांसे refract कर जाएगी ठीक है बहुत सही अच्छा इसके बाद पूछ रहा है find the angle of incidence of ray यह ray कितने angle पर incident करती है मतलब देखो यहां पर आपने एक normal ड्रॉ करा यहां पर क्या ड्रॉ angle of reflection तो आपको यह angle of incidence निकालना है बहुत simple सी बात है देखो सबसे पहली चीज़ आपको यहां पर एक चीज़ उसने समझाई है क्या समझाया कि यह बत देख लो जरा जब यह refracted ray inside prism और यह baseline और यह baseline जब एक दूसरे के parallel होती है तो यह minimum deviation ही condition है तो आप यहां पर समझे यह base यह से काहूं यह refracted ray inside prism is equal to यह is parallel to base line thus it is condition for minimum deviation तो यह किसकी condition हो गई? यह minimum deviation की condition हो गई डियान रखेंगे तो अच्छा सा ठीक है मान दिया हमें हमें निकालना क्या है? find the angle of incidence of rate तो angle of incidence निकालना है तो फॉर्मूले तो अपने पास काफी सा रहे हैं जैसे की mu is equal to del m plus a by 2 upon a by 2 बट क्या मुझे del m पता है? नहीं पता है रिफ्रेक्टिव इंडेक्स हो पता है अब यहां पे i नहीं आ रहा है अच्छा मुझे पता है कि i की value क्या होती है? i की value यह होती है यह भी मैं जानता हूँ ठीक है? r की value जानता हूँ a by 2 minimum deviation के लिए यह होती है तो a by 2 से मैं r निकाल लूँगा अरे भाई साब बिल्कुल ठीक है? और i निकालने के लिए del m plus a by 2 गरूँगा यह मुझे पता है del m यहां पे del m की value नहीं दी हुई है ठीक है? हाला की del is equal to i plus e minus है देखो मैं आपको बता रहा हूँ मैं एक second मैं आपको बता सकता हूँ कि यह ऐसे हो जाएगा लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि आप कितने तरीके से इसको solve कर सकते हैं जैसे delta निकाल लो यहां से अब यह 2i हो गया अगर minimum deviation वाला की इस बन रहा है तो i और यह दोनों same है और यह minus 60 degree हो जाएगा delta की value आप यहां से निकाल सकते हैं ठीक है देखो तो बहुत सारे cases हैं लेकिन मैं आपको simple सी बाता रहा हूँ आपको सिर्फ यह वाले face के दाट deal करना है तो यह वाले face में क्या लिखा हुआ है देखो अच्छे बच्चों की तरह यहां देखो किस निल्स लोगा करता है music called to sign i upon sign i होता है ठीक है जाएज देखे यह light कहां से कहां जा रही है सिर्फ इस वाले case के में बात कर रहा हूँ तो light यहां से air से जा रही है glass में कहां से जा रही है air से glass में तो यह air से जा रही है ठीक है त आर हमें नहीं पता लेकिन अभी देखो just मैंने आपको hint दी थी new g की value क्या है root 3 glass का refractive index क्या बोला root 3 और air का refractive index में पता है sign i हमें निकालना है क्या मुझे r पता है नहीं पता लेकिन अभी अभी तो आपने देखा कि देखो यह minimum deviation वाला case है तो ऐसे case में हमने पढ़ा है कि r is equal to क्या होता है a by 2 नहीं पढ़ा तो थोड़ा सा rewind कर कि देखो ज़रा दोस्तों तो r की value कितनी हो ग degree कितने degree हो गई 30 degree हो ठीक है तो यहाँ पर देखिए तो यहाँ पर आ गया sign 30 sign 30 अब sign 30 का into यहाँ पर खड़तो तो root 3 into sign 30 sign 30 की value 1 by 2 यह आ गया sign i sign 30 का simple into sign 30 value 1 by 2 तो sign i तो sign i is equal to कितना हो जाएगा भाई साब root 3 by 2 तो अब यह देखो i is equal to कितने degree आ गया है 60 degree आ गया है बताएगे ज़रा clear है ठीक तो इस तरहीके से आपने इस question करा formulae रखिए practice करिए टेक जितने ज़्यादा practice करोगे उतना ज़्यादा ही जो है आपको बढ़िये लगेगा अगर आप परेशान हो रहे हैं हाँ आप अच्छे questions को practice करना तो हमने आपको बता रखा है कि आप हमारी जो book है एडुकार्ट physics question bank आप इसको जो है order करें purchase करें और इसको practice करें इसमें आपको अच्छे questions with case study, assertion, reasoning यह सारी चीज़ें मिल जाएंगी cbsc के लिए एकदम बढ़िया और सांदार book है बच्छों के review भी बहुत अच्छा रहे हैं आप जरूर से इसको order करके practice करें तो आपकी physics में आपको मजा आ जाएगा book order करना है तो जो link है यह मैं आपको description में दे दूंगा तो इसे ही अगले chapter में भी हम बहुत मतलब अगले part में ही हम बहुत सारे previous questions के साथ लेकर के आएंगे सभी के ray diagram magnifying power आपके दिमाग में एकदम fit कर देंगे tension मतलिना मैं आपके साथ हूं साथ रहूँगा और आपकी physics को आसान बनाता रहूँगा जितना मैं कर सकता हूं वो सारा आहू के नाम से इस वीडियो के description में आपको ray optics के तीनों parts की link मिल जाएंगी जरूर से चेक करें जरूर से उन सभी videos को देखें मिलेंगे आपसे next video में तब तक के लिए thank you so much guys thanks a lot see you again in the next video comment section में आपका wait कर रहा हूं thank you guys